अध्यात्म के प्रति अभिरुचि रखने वाले जिज्ञासुओं, आज Shri-Prannath-Gyanpeeth Sarsawa के प्रांगण में इस विचार गोष्ठी का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें इस विषय पर चिंतन किया जाना है कि वर्तमान समय में जो मंदिरों की संस्कृति चल रही है वह कितनी उचित है। क्या इसे ऐसे ही चलते रहने देना चाहिए या इसमें किसी प्रकार के परिवर्तन की आवश्यकता है? धार्मिक शिक्षा अधिक महत्वपूर्ण है या मंदिरों की पूजा पाठ वाली प्रक्रिया? इस विषय में मंदिरों की जो पूजा पाठ वाली प्रक्रिया है इसके विपक्ष में, अर्थात धार्मिक शिक्षा के पक्ष में अपने विचार रखने के लिए हमारे बीच में उपस्थित हैं श्री Rajan-Swami जी, मेरे बाईं तरफ हैं, जो Shri-Prannath-Gyanpeeth Sarsawa के संस्थापक हैं और मंदिर तथा मूर्तियों के पक्ष में मेरे दाईं तरफ सबसे पहले श्री अंकुर जी हैं, जो कंप्यूटर इंजीनियर रहे हैं। उनके दाईं तरफ श्री Satguru प्रसाद आर्य, जो पूर्व आईएएस अधिकारी रहे हैं, जिन्होंने उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार में अपनी सेवाएं दी हैं। और उनके दाईं तरफ प्रोफेसर ए वी रामचंद्रन, जो बड़ोदरा विश्वविद्यालय में जीव विज्ञान के विभाग अध्यक्ष रहे हैं। तो सबसे पहले शिक्षा के पक्ष में, अर्थात पुरानी जो पूजा पाठ वाली प्रक्रिया है उसके विपक्ष में अपने विचार रखने के लिए मैं श्री Rajan-Swami जी से निवेदन करता हूँ।
कोई भी समाज अपने धर्म ग्रंथ का उल्लंघन नहीं कर सकता। सृष्टि के प्रारंभ में जो Veda का ज्ञान अवतरित हुआ, चारों Veda ओं के अंदर कहीं भी चार Veda, चार उपवेद, छह अंग, छह उपांग, कहीं भी यह वर्णन नहीं है कि जड़ मूर्ति की पूजा की जाए। परमात्मा ने जो सृष्टि बनाई है उसमें जितने प्राणी हैं वही चेतन मूर्तियां हैं। उनके प्रति हम सद्भाव रखें तो ये कहा जा सकता है कि परमात्मा की बनाई हुई मूर्तियों का हम सम्मान कर रहे हैं। लेकिन जड़ मूर्तियों को मंदिरों में पधरा कर, हीरे मोतियों के हार पहनाकर, सोने चांदी के कलश और सिंहासन लगाकर उनको साक्षात परमात्मा का स्वरूप मानकर पूजा करना कहीं ना कहीं Veda की मर्यादा का उल्लंघन है। भारत में जो भी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक हानि हुई है, इसी मूर्ति पूजा का दुष्परिणाम है। इसलिए मैं इस पक्ष में हूँ कि किसी भी स्थिति में जड़ पूजा का बहिष्कार होना चाहिए और केवल धार्मिक ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि रीते ज्ञानात् न मुक्ति। जब तक वास्तविक रूप से परमात्मा का ज्ञान न हो तब तक किसी को मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती। मूर्ति पूजा एक ऐसी खाई है जिसमें गिरने वाला कभी भी निकल नहीं सकता है।
जब इस सृष्टि को पैदा हुए एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार वर्ष हो गए हैं हमारी मानवीय सृष्टि को इस पृथ्वी मंडल पर रहते हुए, और सृष्टि के प्रारंभ से लेकर महाभारत काल तक ऐसा कोई भी मनीषी नहीं हुआ हुआ है जो कहीं शालिग्राम की मूर्ति की पूजा किया हो, शिवलिंग की पूजा किया हो, या लकड़ी की कोई मूर्ति बना करके पूजा किया हो, किसी पत्थर को, वृक्ष को, तालाब की, नदी की किसी ने पूजा की हो। और आज यही प्रक्रिया चल रही है जो अध्यात्म के नाम पर एकमात्र आडंबर है। आवश्यकता यह है कि केवल ऐसी पद्धति विकसित की जाए जिसमें जो परंपरा से चली आ रही है वैदिक काल से लेकर अब तक, लेकिन जो विकृति आई है उस विकृति को हटाना सबका नैतिक उत्तरदायित्व है।
सर्वप्रथम ये स्पष्ट हो जाना आवश्यक है कि मंदिर है क्या, जहाँ जाकर के मन को शांति मिले, ऐसा स्थान, ऐसा आलय है। और जो मंदिर नहीं जाते हैं उनका भी एक मंदिर है, वो अपने कार्य स्थल से परिश्रम से अभिभूत होकर थक करके मंदिर अर्थात अपने घर में आकर के विश्राम करते हैं और पुनः स्फूर्ति प्राप्त करके वो अपने कार्य पर जाते हैं। तो मंदिर आज का शब्द नहीं है, मंदिर शब्द बहुत दिनों से चला आया है और मंदिर में जा करके हम और कोई शिक्षा, बाह्य शिक्षा न प्राप्त करते हों, लेकिन अपनी आंतरिक शक्तियों को नियंत्रित करने का एक स्थान मान करके और संसार की व्यथाओं, कष्टों को बाहर जूते या चप्पल के रूप में निकालकर सद्भाव से वहां पर जा करके एकत्रित होते हैं, आपस में उस परम शक्ति, परम पद के विषय में विचार विमर्श करते हैं और उनसे लाभान्वित होते हैं। अब ये मंदिर की संस्कृति और पूजा पद्धति की अगर हम बात करें तो ये केवल पाँच हजार वर्ष पुराना है। उसके पहले Veda और उपनिषदों की रचना हो चुकी थी। शनैः शनैः जप, तप, ज्ञान, ध्यान में गिरावट आती गई और कोई भी ग्रंथ या विधा जिसे हम सत्य कहते हैं, वो केवल एक वर्ग विशेष को फायदा करे, दूसरे को नहीं। इसलिए यह आवश्यक था कि एक ऐसी पद्धति निकाली जाए जिसमें जो सामान्य व्यक्ति है, रोजी रोटी में व्यस्त है, वो भी किसी शांत स्थान पर जा करके उस शक्ति के विषय में विचार कर सके, अपना कल्याण कर सके और संसारिक के साथ साथ अलौकिक दिव्य अनुभूति प्राप्त करके अगले पड़ाव पर भी वो सुखी रह सके।
मनु का कथन है, वेदो अखिलो धर्ममूलम। और सभी छह दर्शन इस सत्य को प्रमाणित करते हैं। Veda का भी कथन है कि Veda ईश्वरीय ज्ञान है। तस्मात् यजात सर्वता ऋचा समान जग्रे छंदांश यज्ञ तस्मात् यजु तस्मात् अजायत। यानी उस परमात्मा का ज्ञान Veda ओं के रूप में प्रकट हुआ है। जब Veda में कहीं मूर्ति पूजा का विधान नहीं है, या आजकल जो वर्तमान में पद्धति चल रही है, चढ़ाना, भोग लगाना, हीरे मोतियों के हारों से श्रृंगार कराना, स्नान कराना, ये सारी चीज़ें Veda के विपरीत हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि महाभारत का कथन है कि यद यदाचरित श्रेष्ठ लोक तत् अनुवर्तते। जब सृष्टि के प्रारंभ से लेकर महाभारत काल तक भगवान राम, भगवान श्री कृष्ण, सीता या अन्य किसी भी महान व्यक्तित्व ने इस वर्तमान पद्धति का अनुसरण नहीं किया है, आरती, पूजा, भोग, घड़ी, घंट, इन सारी चीज़ों को तो वर्तमान में उसका प्रचित लाना किसी भी दृष्टि से उचित नहीं है। यदि ये उचित होता तो एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ उन्नीस वर्षों में कहीं ना कहीं तो किसी ऋषि मुनि ने कुछ किया होता।
Veda ओं का काल काफी पुराना है। रामायण काल में और महाभारत काल में वर्तमान पूजा तो नहीं होती थी, लेकिन संध्या, उपासना, अग्निहोत्र, बलि वैश्यदेव आदि की परंपराएं तो थीं। बाद में जैसे जैसे समाज का विकास हुआ, आबादी बढ़ी, ज्ञान का स्तर कम हुआ, मनुष्य भौतिकता में लिप्त होता गया, उसकी वो योग्यता, क्षमता, स्मरण शक्ति और लगाव उसका कम होता गया।
उस समय पर देवता नहीं थे, वो सदाचारी मनुष्य जो वेदज्ञ था, सदाचारी था, असत से दूर रहता था, उसे देव कहा गया। बाद में देवों की कल्पना कर ली गई। वेद, वैदिक संस्कृति को नष्ट करने के लिए ही पौराणिक संस्कृति की रच, संस्कृति चली, पुराणों की रचना हुई। इस उद्देश्य से कि लोग अच्छी चीजें कहानियों के माध्यम से जान सकें। इस समय भी कुछ ऐसे लोग हैं जो प्राचीन पद्धति का अनुकरण करते हैं, लेकिन अब लोगों के पास न तो समय है और न वो क्षमताएँ हैं, रोजी रोटी की समस्या ज़्यादा बढ़ गई है, इसलिए देवताओं के शरण में उनको जाना पड़ा, मंदिरों का आश्रय लेना पड़ा और बड़े बूढ़ों की बातों को मानने की बात मानी गई। ऐसा तो नहीं है कि जो कुछ पहले हमारे प्राचीन ऋषि जंगलों में रह करके करते थे, सभ्यता के इतने आगे बढ़ने के बाद हम उसी पिछड़ेपन को और पाषाण काल में पड़े रहे, ये तो संभावना से परे है। क्या Veda ओं के परमात्मा को मान करके हम वर्तमान संस्कृति को तिरस्कृत कर दें और हमको जो आय के अन्य साधन हैं जिसमें पर्यटन भी एक है, उसको समाप्त कर दें और अपने पुरखों को, पूर्वजों को यह साबित कर दें कि वो निरे मूर्ख थे कि उन्होंने देवों की और मंदिरों में जाकर एक निर्धारित और निश्चित विधि के बाद पूजा पद्धति अपनाई और अपना कल्याण किया।
Veda का ज्ञान सार्वकालिक है, सार्वभौम है। इसलिए ये कहना है कि आज के युग में Veda की आवश्यकता नहीं है, पूर्णतया मिथ्या है। हम वैज्ञानिक प्रगति कर रहे हैं तो इसमें तो Veda के ज्ञान की सबसे अधिक आवश्यकता है जो पूरी मानवता को विनाश के ज्वालामुखी में भस्म होने से बचा सके। जो जिसको हम आप देव कहते हैं, देव तो आज भी हैं। प्रत्यक्ष चेतन देवता जो मातृमान, पितृमान, आचार्यमान, पुरुषो Veda, माता पिता, अतिथि, आचार्य को छोड़कर हमने तो जड़ देवों की कल्पना की। जो प्राचीन काल में महापुरुष हो चुके हैं, जिन्होंने समाज को कुछ दिया है, उनकी मूर्तियों का हम सम्मान करें, उनके चित्रों को रखें, उनके चरित्र से हम प्रेरणा लें, हनुमान जी से प्रेरणा लें, योगेश्वर श्री कृष्ण से प्रेरणा लें, योगीराज शिव से प्रेरणा लें, मर्यादा पुरुषोत्तम राम से प्रेरणा लें, उनके चित्र और मूर्ति को रखें। मैं इसका विरोध नहीं करता, लेकिन यह कहना कि सच्चिदानंद पूर्ण ब्रह्म यही है, इनकी पूजा से, षोडश उपचार पूजन से ही मुक्ति मिलेगी, Veda का मार्ग त्याग करना है, ध्यान समाधि नहीं करनी है, तो ये किसी भी दृष्टि से उचित नहीं है।
मंदिरों में कहीं सच्चिदानंद पूर्ण ब्रह्म का मंदिर या मूर्ति तो हमने देखी नहीं और न कहीं है। रही बात ये कि मंदिर क्लब तो होते नहीं कि हाथ हिलाते हुए चले जाइए और वहाँ पर जो जो क्रियाएँ होती हैं क्लबों में वो कीजिए। वो तो हमारे आस्था के केंद्र हैं। हम वहाँ जाते हैं अपने अहंकार को समाप्त करने के लिए, त्याग की भावना को विकसित करने के लिए, और इसलिए हम वहाँ पर कुछ चढ़ावा भी करते हैं। वैसे भी हमारी परंपरा में कहीं ऐसा नहीं आया है या उसका विरोध ऐसा कहीं नहीं है कि हम किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति के पास या प्रतिष्ठित जगह पर या जिससे हम श्रद्धा रखते हैं वहाँ जाएँ तो हाथ हिलाते हुए चले जाएँ। हम प्रसाद, मिष्ठान, फूल, पत्ती जो कुछ भी है वो ले करके जाएँ और उनका हम स्वागत करें, सत्कार करें। आरती करना कौन सा गुनाह है? जिसका हम सत्कार करते हैं उसकी आरती कर लें तो क्या दिक्कत है?
यह बात भी उचित नहीं है कि मंदिरों में जाने से जिनकी हम पूजा करते हैं उन, उस पूजा से आदर्शों की रक्षा होती है। यदि ऐसा होता तो भगवान राम और भगवान श्री कृष्ण और भगवान शिव के मंदिर का पुजारी एक दलित और आदिवासी को क्यों नहीं बनाया जाता? एक दलित के मंदिर में घुसने से भगवान का मंदिर अशुद्ध हो जाता है। वो कैसा भगवान है जो किसी दलित को देखना नहीं चाहता? जगजीवन राम बाबू जब काशी मंदिर में चले गए तो पंडों ने उस मंदिर को धो डाला कि अछूत घुस गया। मैं ये पूछना चाहता हूँ, जो प्रत्यक्ष चेतन देवता है, माता पिता अतिथि आचार्य का जो समाज सम्मान नहीं कर सकता, एक काल्पनिक कि शिवलिंग ही परमात्मा है, सृष्टि करता है, और उसको मान करके ये कहें कि हम अपने आदर्शों की रक्षा कर रहे हैं, उचित नहीं है। पहली बात तो यह है कि महापुरुषों के आचरण को आत्मसात करने से ही हम आदर्शों पर चल सकते हैं, लेकिन उस आदर्श को तो हम तब अपनाएँ जब हम शिक्षित हों। मंदिरों में जाने से किसी तरह का ज्ञान नहीं मिलता। एक भेदभाव की दीवार खड़ी होती है कि ये विशिष्ट लोग हैं, धनवान लोगों को पहले प्राथमिकता दी जाती है, गरीबों को वहाँ भी कोई पूछता नहीं, और दलित को तो आज भी भारत का संविधान सबके लिए समान अधिकार देता है, लेकिन आज भी देश में अनेकों मंदिर हैं जिसमें दलितों को प्रवेश का अधिकार पूरी तरह से नहीं मिल पाया है। मैं एक चीज और कहना चाहूंगा, जिस भगवान राम ने सबरी के जूठे बेर खाए, जिस भगवान श्री कृष्ण ने विदुर की पत्नी का साग खाया, दुर्योधन का मेवा ठुकरा दिया, ऐसे भगवान राम और श्री कृष्ण के मंदिरों में भी जहां तक मैं समझता हूँ शूद्र को वो स्थान तो नहीं मिला है जो एक ब्राह्मण को मिला है।
भारत का ये दुर्भाग्यपूर्ण इतिहास रहा है कि जो वर्ण व्यवस्था वैदिक काल में थी, अब एक विवादास्पद बात है, मैं नहीं कहूँगा उसे, लेकिन जो विद्वान है जिन्होंने Veda ओं का अध्ययन किया है उनको ये ज्ञात है, लेकिन मैं कहूँगा नहीं। जो वर्ण व्यवस्था थी वो धीरे धीरे पौराणिक काल में आकर के जाति व्यवस्था में परिणत हो गई। समाज में छोटा और बड़ा तो लगा रहेगा, खरगोश छोटा जानवर रहेगा, हाथी बड़ा जानवर रहेगा, लेकिन जानवर जानवर ही रहेगा। नीच और ऊंच की बात तो जाति व्यवस्था ने बनाई, वर्ण व्यवस्था में छोटे बड़े की बात थी, ऊंच और नीच की नहीं। यह दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति मंदिरों ने नहीं बनाई, बल्कि उन व्यक्तियों ने बनाई जो मंदिरों का संचालन करते थे या मंदिर मंदिरों को चलाते थे या बनवाते थे। अब उसमें मंदिर का क्या दोष है? अगर व्यक्ति अपने में सुधार नहीं कर सका तो परमात्मा भी उनमें कैसे सुधार करेगा? वो तो हृदय देश में बैठा है, कोई जाने और समझे, कोशिश तो करे।
कोई भी व्यक्ति अपना आत्म सुधार तो तभी करेगा जब उसे ज्ञान का प्रकाश मिलेगा। मंदिरों की संस्कृति ही ऐसी है कि उसमें ज्ञान की व्यवस्था कभी नहीं हो सकती। मैं एक यह तथ्य दर्शाना चाहता हूँ कि इस भारतवर्ष में जितने बड़े बड़े मंदिर हैं, उनकी आमदनी अरबों में है। जैसे तिरुपति का जो मंदिर है, उसकी वार्षिक आमदनी 1800 करोड़ रुपए है। पद्मनाभ केरल का मंदिर है, उसकी संपत्ति एक लाख करोड़ रुपए है। साईं बाबा शिरडी का जो मंदिर है, उसकी आमदनी 400 करोड़ रुपए प्रतिवर्ष है और सबरीमाला मंदिर की प्रतिवर्ष की आमदनी 255 करोड़ रुपए है। वैष्णो देवी के मंदिर की वार्षिक आय 500 करोड़ रुपए है और गोल्डन टेंपल जो स्वर्ण मंदिर है, उसकी आय भी 1500 करोड़ रुपए है। प्रश्न यह है कि अरबों रुपये इन मंदिरों में आ रहे हैं, उससे समाज को क्या मिल रहा है? क्या इन मंदिरों ने समाज की शिक्षा व्यवस्था में सुधार किया? आज देश में एक गरीब व्यक्ति भूख से तड़प रहा है, एक औषधि के बिना तड़प तड़प कर प्राण छोड़ रहा है, उसको पहली कक्षा में जाने के लिए भी कुछ नहीं है। हम चेतन प्राणियों को, जो परमात्मा की बनाई हुई मूर्तियाँ हैं, उनको एक उपहास का पात्र बनने के लिए छोड़ रहे हैं। उनको मंदिर में भी आने के लिए कठिनाई है। तिरुपति के मंदिर में जहाँ अमीरों को पहले प्राथमिकता दी जाती है, जो सोना लेकर के जाते हैं, गरीबों को सामान्य पंक्ति में खड़ा होना पड़ता है। तो इस सारी समस्याओं की जड़ में ये जड़ पूजा है। जब तक ये रहेगी तब तक बहुदेववाद फैलेगा, एक परमात्मा पर आस्था नहीं रहेगी और न कभी शिक्षा फैल सकती है।
इस सभी के आधार में ये है कि कमाए कोई खाए कोई, इसमें मंदिरों का क्या दोष?
सरकार से सौ रुपया, एक रुपया दिया जाता है गरीबों की सहायता के लिए, उसमें पचास पैसे भी गरीबों तक पहुँच जाए, ये देश की बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। ऐसा हो जाए, ये हमारी भी शुभकामना है।
छोटे छोटे।
लेकिन जो करने वाले हैं, जो योजनाओं को क्रियान्वित करते हैं, जिनकी, जिनका ये उत्तरदायित्व है कि एक रुपए में से एक रुपया पहुंचावें, वो खुद उसमें भागीदार हैं, तो उसमें योजना का क्या दोष है? अब कुछ व्यवस्थाएँ की तो जा रही हैं, लेकिन हैं तो वही हाथ, वही मस्तिष्क, वही व्यक्ति। अब इसमें दोषी व्यवस्था है, व्यक्ति हैं, न तो गरीब है और न धन है। ऐसे ही जो धन, जो संपत्ति का चढ़ावा मंदिरों में आता है, उसकी व्यवस्था कैसे हो, वहाँ का अधिष्ठापित देव, परमात्मा का मंदिर नहीं होता, वहाँ का अधिष्ठापित देव तो उसकी व्यवस्था नहीं करेगा। करने वाले तो व्यवस्थापक हैं, उन व्यवस्थापक का दोष मंदिरों की उपस्थिति पर कैसे टाला जा सकता है?
जिस प्रकार योजनाओं को क्रियान्वित करने वाले भ्रष्ट अधिकारी होते हैं, वो कभी नहीं चाहते कि देश की जनता पूरी तरह से शिक्षित हो, क्योंकि यदि वो शिक्षित हो जाएगी तो हमारे भ्रष्टाचार के विरोध में खड़ी हो जाएगी। उसी तरह से जिन पौराणिक विचारकों ने मूर्ति पूजा का प्रचलन किया है, मंदिरों की संस्कृत क्रियान्वित की है, वो किसी भी कीमत पर यह सहन नहीं करेंगे कि वैदिक ज्ञान का या आर्ष ग्रंथों का ज्ञान सत्य ज्ञान फैले। यदि सत्य ज्ञान फैल जाएगा तो कोई भी जड़ के सामने सिर नहीं झुकाएगा, क्योंकि शंकराचार्य तक कहते हैं कि पूर्ण से आवाहन कुत्र सर्वाधास धारस्य आसनम स्वच्छ पाद्म अर्घ जो सारे ब्रह्मांड का आधार है, उसको हम सिंहासन बनाते हैं। जो पूर्ण है, सर्वत्र पूर्ण है, उसका हम आह्वान करते हैं। जो सबको जीवन देता है, उसको हम प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। जो सबको भोजन देने वाला है, उसको हम भोग लगाते हैं। जैसे कि वो भिखमंगा है, जो सबको मुक्ति देने वाला है, उसको हम कमरे में बंद कर देते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया वैदिक मान्यताओं के पूर्णतया विपरीत है। और इसलिए ये ये जो विचारधारा है, मंदिरों में जड़ पूजा की परंपरा कभी भी ज्ञान को किसी भी स्थिति में फैलने नहीं देगी। यदि ऐसा होता तो यदि मंदिरों में जो चढ़ावा चढ़ता है, वो केवल दो प्रतिशत मंदिर के रखरखाव में खर्च होता है।
और चालीस प्रतिशत, अड़तीस प्रतिशत भाग मंदिर के महंत, पंडे, पुजारी या जो भी ट्रस्टी लोग उसका उपभोग करते हैं। साठ प्रतिशत गवर्नमेंट के खजाने में चला जाता है। हाँ, ट्रस्ट को चाहिए, ट्रस्ट को अधिकार होता है पचासी प्रतिशत तक शैक्षणिक, धार्मिक और सामाजिक कार्यों में इनको खर्च करना चाहिए। लेकिन शिक्षा से ये शून्य है, क्योंकि इनको भय लगा रहता है कि जिस दिन हर व्यक्ति Veda, उपनिषद, दर्शन आदि ग्रंथों का स्वाध्याय कर लेगा, हमारे मंदिर में चढ़ावे, चढ़ाने कौन आएगा? क्योंकि Veda ओं में कहीं शिवलिंग का वर्णन नहीं, शालिग्राम का वर्णन नहीं, लकड़ी के जगन्नाथ भगवान का कहीं वर्णन नहीं, तो ये सारी प्रक्रिया ही ध्वस्त हो जाएगी। इसलिए यह आशा करना कि पौराणिक विचारधारा आर्ष ग्रंथों के ज्ञान को बढ़ने देगी, किसी भी कीमत पर विश्वास नहीं किया जा सकता है।
सोचना और कल्पना करना बड़ी अच्छी बात है। आकाश में फूल हो या न हो, अगर उनको चयन करने की, तोड़ने की हम कोशिश करेंगे तो ये औचित्यहीन होगा। ज्ञान योग इतना आसान नहीं है जितना कह दिया जाता है। कहना एक होता है, उस रास्ते पर चलना दूसरा होता है। ज्ञान योग में कठिनाइयाँ अधिक हैं। ज्ञान मार्ग इतना निष्कंटक नहीं है जितना कहा जाता है। सभी ज्ञान मार्गी कैसे हो सकते हैं?
प्रश्न यह है, यही कहकर पौराणिक लोग सबको डराते हैं। ज्ञान का विपरीत है ज्ञान। यदि सब लोग ज्ञानवान नहीं होते तो इसका तात्पर्य है कि कुछ लोग अज्ञानी होते हैं। यह निश्चित है कि सबको पूर्ण ज्ञानी नहीं बनाया जा सकता। पूर्ण ज्ञानवान तो केवल परमात्मा है, लेकिन मनुष्य को इतना ज्ञानवान तो बनाया जा सकता है कि वो जान सकता है कि परमात्मा कौन है, कहाँ है, कैसा है। यदि ये किस्सा कहानियां गढ़ करके कह दिया जाए कि भगवान विष्णु शालिग्राम बन गए और तुलसी से उनका विवाह करा देना चाहिए, इन्हीं कहानियों में लपेटा रहा जाए, तो जो मनुष्य, जो सृष्टि का सर्वश्रेष्ठ प्राणी है, जिसको मस्तिष्क मिला है, सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी इन तथ्यों को जान सकता है, परमात्मा के बारे में सामान्य जानकारी ग्रहण कर सकता है। भले ही वो Veda आदि शास्त्रों का विद्वान न बने, लेकिन उसके दर्शाए हुए मार्ग पर तो चल सकता है। लेकिन पौराणिक विचारधारा शब्द जाल में सबको बांधती है और अपने मिथ्या सिद्धांतों के प्रचार के लिए अठारह पुराण, उपपुराण और कई मनगढ़ंत ग्रंथ बना करके अपने विचारों को थोपती है, ताकि इनका धन के अर्थ, अध्यात्म के नाम पर अर्थ और ऐश्वर्य का व्यापार चलता रहे।
पूज्य स्वामी जी को प्रणाम। सांख्य दर्शन का पहला सूत्र है अथ त्रिविध दुखा अत्यंत निवृत्ति अत्यंत पुरुषार्थ। जीव का तीनों प्रकार के दुखों से छूटना ही अर्थ उसका प्रयोजन है, अत्यंत पुरुषार्थ। पुरुष का अत्यंत अर्थ है तीनों प्रकारों के दुख से छूटना। जैसा कि आपने कहा कि ज्ञान हमारी आत्मिक उन्नति के लिए सहायक है, वो प्रथम चरण है। लेकिन हमारे सामने कुछ उदाहरण देखने के लिए आते हैं। जैसे पहला उदाहरण है मीरा का, दूसरा उदाहरण आता है नामदेव का, और तीसरा उदाहरण आता है चैतन्य महाप्रभु का। चैतन्य महाप्रभु शिक्षित नहीं थे, कोई गुरुकुल में उन्होंने शिक्षा नहीं ली थी। नामदेव जी ने भी कोई गुरुकुल में शिक्षा नहीं ली थी, गांव के साधारण एक पुजारी के बेटे थे। और ऐसे ही मीरा के बारे में भी हमें सुनने में मिलता है। मीरा बचपन से ही कृष्ण की भक्ति में लीन थी और उन्होंने कृष्ण की मूर्ति बनाई। कृष्ण की मूर्ति बनाकर उन्होंने कृष्ण को भोग लगाया, घर में एक छोटा सा मंदिर भी बनाया। और ऐसे नामदेव जी के बारे में सुनने में आता है कि नामदेव जी भी जब विट्ठल को भोग लगाते थे तब विट्ठल साक्षात प्रकट होकर, मूर्ति में से विट्ठल साक्षात निकलकर नामदेव जी के साथ एक थाली में बैठ के भोजन खाते थे। वही नामदेव के पिताजी कितने सालों से पूजा करते थे। नामदेव के पिताजी को आज तक कभी वो मूर्ति सदा मूर्ति ही दिखी, कभी मूर्ति के द्वारा कोई उनको साक्षात दर्शन नहीं हुआ। लेकिन नामदेव जी के अंदर भक्ति थी, भाव था। जब उन्होंने भक्ति भाव से उस विट्ठल को पुकारा तो विट्ठल ने साक्षात उनको दर्शन देकर उनके साथ भोजन ग्रहण किया। तो क्या आप इसको गलत मानते हैं? क्या ये सिर्फ ये कल्पनाएं मात्र हैं या ऐसा हो सकता है?
देखिए, आपने कहा कि चैतन्य महाप्रभु ज़्यादा पढ़े नहीं थे, ये उचित नहीं है। चैतन्य महाप्रभु न्याय दर्शन में, न्याय दर्शन में प्रकांड विद्वान थे। हाँ, एक समय था वो शुष्क ज्ञान में रहा करते थे। जब भक्ति का रस चढ़ा तो प्रेमा भक्ति में इतने भाव विभोर हो गए कि वो नृत्य में, में तल्लीन हो जाते थे। उसी तरह से चाहे नामदेव हो या जो भी, सबसे बड़ी बात है मूर्त किसी में प्रेम पैदा नहीं कर सकती। मूर्त से एहसास होता है कि हमारा इष्ट ये है। निर्भर करता है हमारा हृदय कितना निर्मल है और कितनी सच्ची निष्ठा के साथ अपने आराध्य को याद करता है। क्योंकि चाहे नामदेव ही हो, चाहे चैतन्य महाप्रभु हो, जब वो भक्ति भाव में विभोर होते तो उनकी आंखें बंद थी। उस समय मूर्ति कोई का कोई साधन नहीं है। यदि मूर्ति से ही भक्ति पैदा होती तो सभी मंदिरों में रहने वाले सभी पुजारी, सभी महंत प्रथम स्तर के भक्त हो जाते। रामकृष्ण परमहंस जिस काली मंदिर में रह करके कई कई दिन की समाधि लगाते थे, उसी काली मंदिर में पशुओं की बलि दी जाती थी और रामकृष्ण परमहंस चाहकर भी उस बलि प्रथा को बंद नहीं करा सकते। और उस बलि को चढ़ाने के बाद निश्चित है कि उस मंदिर के पुजारी मांस का भी सेवन करते होंगे। देश में जितने भी मंदिर हैं उन मंदिरों से कोई परमहंस क्यों नहीं निकलता? कि ये, क्योंकि ये प्रक्रिया ही जो है अवैज्ञानिक है, Veda शास्त्र की मान्यता के विपरीत है, ऋषि परंपरा के विपरीत है। और जब तक हम प्रक्रिया को नहीं सुधारेंगे, जैसे एक संशय होता है कि यदि नामदेव को कृष्ण मिल गए, मीरा को कृष्ण मिल गए, तो ये बात मैं मानता हूँ कि कृष्ण योगेश्वर हैं। उसी तरह से मर्यादा पुरुषोत्तम राम भी एक महान पुरुष हैं, भगवान शिव भी योगेश्वर हैं। हम सच्चे हृदय से किसी भी दिव्य महापुरुष का ध्यान करेंगे, आह्वान करेंगे, मूर्धा ज्योति सिद्ध दर्शन और योग दर्शन का कथन यह सिद्ध करता है कि उस दिव्य व्यक्तित्व का हम साक्षात कर सकते हैं। लेकिन Veda कहता यह है कि जब राम का भी जन्म नहीं हुआ था, जब ये सृष्टि नहीं बनी थी, तब भी वो परमात्मा था। लेकिन ये परमात्मा तत्व तो नहीं है। जब जो सांख्य दर्शन ने कहा है कि अति त्रिविध दुखात अंत निवृत्ति अत्यंत पुरुषार्थ, उसी सांख्य दर्शन का यह भी कथन है कि जब तक हम प्रकृति से परे नहीं जाएंगे तब तक हम तीनों प्रकार के दुखों से मुक्ति नहीं पा सकते हैं। इसलिए ज्ञान होना तो आवश्यक है। यदि हम किसी को ज्ञान नहीं भी दे सकते तो उसके हृदय में सत्य असत्य का विवेक करने की क्षमता पैदा करनी होगी। यदि ये भी नहीं कर सकते तो भक्त का मार्ग दर्शाना होगा। अब पाणिनि कौन से विद्वान थे पहले? कालिदास कोई विद्वान नहीं थे। इसी तरह से वाल्मीकि कोई विद्वान नहीं थे। इन्होंने ध्यान साधना का आश्रय लिया तो वाल्मीकि जो एक लुटेरे थे, शिष्ट के पहले कवि बने। पाणिनि व्याकरण के सूर्य के समान सबसे महान विद्वान बने और बकरी चराने वाला कालिदास भी रघुवंश कार्य का कर्ता बना। इन्होंने साधना से वो शक्ति प्राप्त की, मूर्ति पूजा से इन तीनों को कुछ प्राप्त नहीं हुआ।
स्वामी जी, जैसे मैंने पहले उदाहरण दिया नामदेव जी का, नामदेव जी तो एक बालक हैं। उस बालक को पता नहीं है कि ईश्वर उसके हृदय में बैठा है या ईश्वर कहाँ बैठा है। सिर्फ अपने पिता के कहने के कारण उनके पिता कुछ दिन के लिए कहीं बाहर जाते हैं तो उनके पिता बोलते हैं, देखो ये ईश्वर हैं, इनको बड़े प्यार से भाव से तुम भोजन का भोग लगाना, और जब तुम भोग लगाओगे किसी भी दिन तुम्हारा भोग ऐसा ना हो कि तुम उनको भोग लगाने से चूको। अब नामदेव को ज्ञान नहीं है कि ईश्वर हमारे हृदय में बैठा है, कण कण में बैठा है, कहीं और बैठा है। नामदेव सिर्फ एक श्रद्धा भाव से, पूरे हृदय के भाव से विट्ठल को पुकारते हैं और विट्ठल उस मूर्ति से निकल कर उनको दर्शन देते हैं। अब मेरा प्रश्न ये है, जब एक व्यक्ति सांसारिक दुखों से, संताप से, सांसारिक विषयों से, वासनाओं से अगर मूर्ति उसको निकलने में उसकी सहायता कर सकती है तो हमें मूर्ति में फिर दोष क्यों देखना चाहिए? फिर उसमें दोष क्या रह गया?
जो परमात्मा मूर्ति से निकल सकता है वो हृदय मंदिर से भी तो निकल सकता है। मूर्ति से निकलते हुए किसी ने नहीं देखा, श्री कृष्ण को प्रकट होते हुए नामदेव ने अनुभव किया। वो भगवान कहाँ से प्रकट हुए, कहाँ छिपे, ये विषय नहीं है, क्योंकि उपनिषदों में कहा गया है, Veda में कहा गया है कि यो आत्मन तिष्ठति अंतरो यम आत्मा न वेद यस्य आत्मा शरीरम। आत्मा के अंदर अंतर्यामी रूप से परमात्मा है। पहली बात तो यह है कि यदि ऐसा होता कि हर मूर्ति में परमात्मा है तो जब मुगलों ने, तुर्कों ने, अफगानों ने हमला किया, मूर्तियों को खंडित किया, पैरों से रौंदा, उस समय मूर्ति को अदृश्य हो जाना चाहिए तो मैं मान लेता कि हाँ मूर्ति में कोई शक्ति है। मूर्ति जड़ पदार्थ है, उसकी रचना किसी मनुष्य ने की है। परमात्मा की बनाई हुई मूर्तियाँ जो चेतन प्राणी है, उनके हृदय मंदिर में परमात्मा है। आत्मा के अंदर अंतर्यामी रूप से परमात्मा है, लेकिन जड़ मूर्ति जड़ पदार्थ है। हम अपनी श्रद्धा का केंद्र बनाते हैं, बना सकते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि मूर्तियों का अपमान किया जाए, मूर्तियों को श्रद्धा पूर्वक रखिए, लेकिन ये कहिए कि मूर्ति ही परमात्मा है। तो प्रश्न ये है कि राम के भक्त तुलसीदास जी श्री कृष्ण की मूर्ति को प्रणाम करना नहीं चाहते, और राम का श्री कृष्ण का भक्त कोई भी शंकर जी का प्रसाद लेना ग्रहण नहीं करता। तो इसका तात्पर्य है कि इनमें अपने अपने इष्टों को लेकर के लड़ाई है। एक सर्वशक्तिमान की सत्ता पर मूर्ति पूजा करने वालों को विश्वास नहीं है।
धर्म संप्रदाय नहीं होता। धर्म सार्वजनीन है, सार्वजनिक है। संप्रदाय रीति रिवाजों पर बंधे हुए हैं। लेकिन मैं अनुग्रहित हूँ आपका कि आपने स्वीकार तो किया कि मंदिर में रहते हुए श्री रामकृष्ण परमहंस महापुरुष हुए। अगर मंदिरों का दोष होता तो महापुरुष हो ही नहीं सकते थे।
आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि रामकृष्ण परमहंस को समाधि तक ले जाने वाले तोतापुरी, उनके गुरु तोतापुरी जी थे जो वेदांती थे। और जब ध्यान में बैठाने लगे, रामकृष्ण परमहंस को बार बार काली जी दिखने लगी, उन मूर्ति दिखने लगती थी, ध्यान की अवस्था को प्राप्त नहीं कर पाते थे, क्योंकि दर्शन शास्त्र कहता है कि ध्यानम निर्विषय मना। जब संसारिक विषयों से मन अलग नहीं हो सकता, अवयव में भाग रहा है, हाथ है, पैर है, तब तक समाधि कैसे लगेगी? तो उनके माथे पर उन्होंने शीशा धंसा दिया था, तभी बहत्तर घंटे की समाधि उनको लगी। और जिस लक्ष्य को पाने में तोतापुरी जी को चालीस वर्ष लगे थे, वो लक्ष्य रामकृष्ण परमहंस ने मात्र तीन दिनों में प्राप्त कर लिया। इसलिए क्योंकि एक बिंदु पर मात्र पर केंद्रित हो गए थे, काली की मूर्ति का उनकी समाधि में कोई योगदान नहीं था।
जो Jeeva को शक्ति दे रहा है बोलने की, जो आंख को शक्ति दे रहा है देखने की, वो इंद्रियातीत ही होगा, वो मैं है, मैं स्वयं है, वही ईश्वर है। जीव को स्वयं को ईश्वर स्वतः प्राप्त है। किस जो स्वतः प्राप्त है वो अप्राप्त नहीं है और उसके लिए किसी प्रयास की आवश्यकता नहीं है।
यह कथन उन नव्य वेदांति वेदांतियों का है जो सर्वम खलुदम ब्रह्म एक तरफ़ तो कहते हैं, लेकिन शूद्र और ब्राह्मण में भेद मानते हैं। यदि परमात्मा सबको सर्व सुलभ है तो ध्यान करने की क्या हो सकता है? जहाँ तक ये बात है, आपने कहा कि परमात्मा इंद्रियों से प्राप्त होने वाला नहीं है तो फिर आप ही तो मेरी बात का समर्थन कर रहे हैं तो इससे तो सिद्ध है कि मूर्ति बनाना ही निरर्थक है।
हाँ, मैं यही कह रहा था कि Veda ओं द्वारा वर्णित परमात्मा नहीं है तो कहने की क्षमता मुझमें नहीं है, लेकिन वो साकार नहीं है क्योंकि वे चिल्ला चिल्ला करे कहते हैं कि वो निराकार है। अब निराकार पर ज्ञान अगर ध्यान लगवा दे तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन वो व्यक्ति जो निराकार पर ध्यान केंद्रित नहीं कर सकता, क्या उसे ज़िंदगी में जीने का अधिकार नहीं है? वो इस संसार में नहीं रह सकता।
Veda ने कहीं नहीं लिखा है कि परमात्मा साकार है या निराकार है। Veda परमात्मा के जिस स्वरूप को कहता है, न तत् चक्षु गच्छत, न वाक गच्छत, न मनो, न विद्मो, न विजानीमा। मन से जिसका मनन नहीं हो सकता यह तो चक्षुषा न, जो चक्षु आँखों से देखा नहीं जा सकता यत मनसा न मनुते ये नाहु मनोमतम तद तद ब्रह्म न इदम यद इदम उपास्ते। जो मन से जिसका मनन नहीं होता, मन जिसकी शक्ति से कार्य करता है। पहली बात तो यह है कि Veda सार्वकालिक सत्य की बात करता है। Veda किसी व्यक्ति विशेष का कहा हुआ ग्रंथ नहीं है जिसके कथन में भ्रांति हो जाए। आज से अरबों वर्ष पहले Veda का प्रकटन हुआ तो आज के अरबों खरबों वर्ष बाद भी यही ज्ञान चलता रहेगा, क्योंकि सत्य वो है जिसमें कि कभी रूप में विकृति न हो। हमने परमात्मा को महापुरुषों का, महापुरुषों को परमात्मा का स्थान दे दिया, यही सबसे बड़ी भूल है। हम महापुरुषों का सम्मान करें, योगेश्वर श्री कृष्ण का सम्मान करें, योगराज शिव का सम्मान करें, भगवान राम का सम्मान करें, उनकी मूर्तियों का अपमान करने के लिए मैं नहीं कहता, लेकिन ये कहना कि यही परमात्मा है, ये मुझे स्वीकार नहीं है, और जो षोडश उपचार पूजन की जो प्रक्रिया है, ये मुझे स्वीकार नहीं है, क्योंकि ये पूर्णतया Veda विरुद्ध है। इससे किसी भी तरह न आध्यात्मिक लाभ हो सकती है, आध्यात्मिक लाभ हो सकता है, न बौद्धिक लाभ हो सकता है। केवल समाज का अर्थ इसमें व्यय हो रहा है और इससे जुड़े हुए कुछ लोगों को ऐश्वर्य भोग का एक संसाधन मिलता है, जिसका परिणाम ये होता है, एक संन्यासी घर द्वार छोड़ करके परमात्मा की खोज में निकलता है। जब वो किसी मंदिर के चंगुल में चला गया, न उसको ज्ञान मिलता है, न भक्ति मिलती है, न वैराग्य मिलता है। वो मंदिर के कर्मकांड और पूजा पाठ में सारी उम्र गुजार देता है, उसको ये भी बोध नहीं हो पाता परमात्मा कौन है, मैं कौन हूँ। तो इस इस प्रक्रिया का क्या लेना देना।
रामायण के काल में सुनने में आता है कि उस टाइम पर भी मूर्ति पूजा की जाती थी। इसके बारे में आपका क्या विषय है?
ऐसा कहीं भी नहीं है। मूर्ति पूजा का प्रारंभ बौद्ध काल से प्रारंभ होता है और महात्मा बुद्ध के जीवित रहते भी कोई उनकी मूर्ति नहीं बना सका था। जब बुद्ध के प्रचारक यूनान गए, चाइना गए, अपनी विचारधारा का प्रचार किए, वहाँ उन्होंने मूर्तियों को बहुदेववाद की के समर्थक मूर्तियों की पूजा को देखा। आकर के उन्होंने बोधिसत्वों की मूर्ति बनाई। बोधिसत्व वो हैं जो गौतम बुद्ध के पूर्व जन्मों की कहानी में जुड़े हुए व्यक्तित्व हैं।
गौतम बुद्ध की मूर्ति बाद में बनी। जैनियों ने भी बाद में महावीर स्वामी की और तीर्थंकरों की मूर्ति बनाई और उन्हीं की देखा देखी Hindu समाज के पौराणिक लोगों ने ये मूर्तियों की पूज, पूजन की परंपरा शुरू कर दी। बस एक ही लक्ष्य है अर्थोपार्जन। बौद्धों ने या जैनियों ने अपनी अपने इष्ट को ये वितराग अवस्था में बनाया, ध्यानावस्थित मूर्तियाँ बनाई। इसके विपरीत पौराणिकों ने अपने इष्टों को श्रृंगारित अवस्था में बनाया। तो शाक्तों ने और बमारियों ने वैकारिक भाव से बनाया। जैसे शिवलिंग की पूजा क्या है? एक मनोविकार का परिणाम है। शिवलिंग की पूजा के लिए Veda में, उपनिषद में, दर्शन में कोई स्थान नहीं है, न गीता में स्थान है। शिव पुराण में एक ऐसी अश्लील कहानी आती है जिसका आधार लेकर शिवलिंग पूजा को प्राथमिकता दी गई। कोई भी वेदांत पढ़ने वाला, Veda पढ़ने वाला शिवलिंग पूजा को स्वीकार नहीं कर सकता। लेकिन एक अंध परंपरा चल गई तो सभी बड़े बड़े विद्वान बड़े बड़े मंडलेश्वर तक कहीं ना कहीं व्याकरण के सूत्र लगाकर शिवलिंग की पूजा को उचित ठहराते हैं, जो किसी भी दृष्टि उचित नहीं है। इसलिए यह जो मान्यता है कि मूर्ति पूजा से परमात्मा मिल सकता है, मैं इसे सहमत नहीं हूँ।
वर्तमान समय में भी हमारे सामने कुछ ऐसे उदाहरण देखने में आते हैं जिससे यह स्पष्ट होता है कि मंदिर बहुत उपयोगी है आत्मिक कल्याण के लिए। आपने वृंदावन मथुरा का नाम सुना ही होगा। आज भी वहाँ पर कृष्ण और राधा जी रात को जब सब सो जाते हैं तब दोनों आते हैं और सुबह जब मंदिर का द्वार खोला जाता है तब वहाँ पर सिर्फ मूर्ति ही होती है, मूर्ति के अलावा कोई उस मंदिर में रात को प्रवेश नहीं कर सकता। और जब सुबह हम गेट दरवाजे खोलते हैं तब वहाँ पर कृष्ण जी के पान के ऊपर निशान होते हैं, जैसे किसी व्यक्ति ने पान को काटा है। कुछ लोगों ने इस बात पर रिसर्च करने की कोशिश की कि यह कहीं किसी चूहे ने तो नहीं कतर दिया है, लेकिन जब बाद में एक व्यक्ति के विशेषज्ञ के पास ले जाया गया तब देखा गया कि निश्चित रूप से यह एक मनुष्य के दांत हैं जिसने उसको खाया है। अब प्रश्न यह है, मैं एक जीवन में दुखी व्यक्ति हूँ, मेरे जीवन में दुख है, मेरे पास उतना समय नहीं है। अगर मुझे आत्मिक कल्याण, मुझे शांति, सुख मंदिर में जाने से मिलता है तो उसमें आपको क्या आपत्ति है?
हम्म। देखिए, आपने जो कहा वो यूट्यूब का दृश्य देख करके यूट्यूब में ये बात डाली गई है कि वहाँ जो मंदिर है उसमें प्रतिदिन भगवान आते हैं, प्रकट होते हैं। मैं एक प्रश्न करना चाहता हूँ कि द्वारकाधीश मंदिर को कई बार तोड़ा गया। आखिर एक मुगल आक्रमणकारी से भगवान अपनी रक्षा नहीं कर पाते हैं। बार बार एक गोमांस भक्षण करने वाला, विषय विलासों में लिप्त रहने वाला, एक नहीं कितनों ने तोड़ा है द्वारकाधीश का मंदिर, काशी विश्वनाथ का मंदिर।
अयोध्या का मंदिर, लेकिन भगवान अपनी रक्षा नहीं कर पाते। तो जहाँ तक ये बात है, ये तो सुनी सुनाई बातें हैं। और आप यदि कहते हैं कि मंदिर में जाने से मुझे शांति मिलती है तो जैसे प्यासे को एक चम्मच पानी मिल जाए तो उसको बहुत अच्छा लगता है। किंतु वही पैसा यदि गंगोत्री का घड़ा भर पानी पाले तो कितना तृप्त हो जाएगा। बस इतनी सी बात है। मंदिर में जाने से लगता है कि ये भगवान की मूर्ति है तो उसके प्यासे हृदय को कुछ संतोष होता है। पूर्ण संतोष नहीं होगा। पूर्ण संतोष तो तब होगा जब उसके हृदय में परमात्मा की छवि अंकित हो जाएगी, जो अनंत सूर्यों से अधिक प्रकाशमान है, अनंत सागरों की गहराई से भी उसका अधिक प्रेम है। अब उसको पाने के लिए अपने मन को उस संसार से हटाना होगा, अपने अंदर देखना होगा, बाहर भटकने की आवश्यकता नहीं है।
मंदिर हो, उसका इष्ट देव हो, परमात्मा हो, चेतन हो, स्वयं हो, जीव हो, वो कुछ कर नहीं सकता। उसके लिए कारण चाहिए। वो कारण के माध्यम से ही कार्य करेगा। तो मूर्ति इंद्रियों के अभाव में आ करके डंडा लेकर, तलवार लेकर लड़ाई नहीं कर सकती, ये सर्वविदित है।
जब वो जड़ मूर्ति वाला परमात्मा बेचारा कुछ बोल नहीं सकता, कुछ क्या नहीं सकता तो हमारे ऊपर कृपा क्या कर सकता है? हमारा कल्याण क्या करेगा कि हम उसकी स्तुति करें?
हमारा बच्चा पैदा हुआ जो बोल नहीं सकता कि हम उसे छोड़ देंगे।
बच्चा तो असहाय होता है।
हम उससे उतना ही प्यार करते हैं। हमारा उसका कोई संबंध नहीं, चेतन का उससे कोई संबंध नहीं, असहाय।
असहाय
तो ऐसे ही मूर्ति बोल नहीं सकती तो हमारा संबंध खत्म, हमारा बाप बोल नहीं सकता तो हम उससे संबंध छोड़ देंगे।
पर,
भाव हमारा है,
परमात्मा सर्वशक्तिमान है, सारे ब्रह्मांड का सहायक है। ये तो बहुत अच्छी बात है। आप अपने मुख से कह रहे हैं कि हमारी मूर्ति असहाय है तो ये एक असहाय परमात्मा की शरण में हम क्यों जाए?
असहाय परमात्मा नहीं है। परमात्मा क्रिया नहीं करता, क्रिया करण करते हैं, इंद्रियाँ करते हैं और अंतःकरण के नियंत्रण में करते हैं।
यदि
परमात्मा थोड़े हमारे लिए क्रिया करने आएगा, हम ऐसा ना आशा करें उससे।
यदि परमात्मा यदि परमात्मा क्रिया नहीं कर सकता तो वेदांत का कथन ही झूठा हो जाएगा कि जन्म आदि यस्यता, जिससे सृष्टि की उत्पत्ति, पालन और संहार वही ब्रह्म है, तब तो परमात्मा ही नहीं हुआ, वो तो मूर्ति है। और उस मूर्ति को गढ़ा है किसने?
अब उसका अर्थ कोई गलत लगा दे तो कोई क्या कर सकता है।
इसका दूसरा अर्थ क्या हो सकता है? जन्म आदि यस्यता का अर्थ क्या होगा? कि असहाय है, बोल नहीं सकता।
अब ये नहीं, अब अब ये सूत्र में न घसीटें, क्योंकि जितने श्रोता हैं सभी ये सूत्र नहीं जानते हैं।
लेकिन प्रश्न यह है कि आप परमात्मा को एक असहाय बालक की तरह निरीह क्यों बना सकते हैं?
हम परमात्मा को सहाय नहीं बना रहे हैं, लेकिन आप ये क्यों कहना चाहते हैं कि ज्ञान मार्ग के अलावा कोई मार्ग ही नहीं परमात्मा की प्राप्ति का, जबकि मैं चिल्ला कर कहता हूँ कि परमात्मा की प्राप्ति की ही नहीं जा सकती, क्योंकि वो अप्राप्त है ही नहीं।
ज्ञान मार्ग ज्ञान मार्ग के अलावा दूसरा मार्ग केवल एक अज्ञानता का मार्ग है जो अंधेरे में ले जाता है।
नहीं, कर्म योग भी है, भक्ति योग भी है, और योग योगेश्वर ने और ये कह दिया कि इस पचड़े में मत पड़, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज।
ये हाँ
वो क्या गलत थी? सिर्फ ज्ञानी ही सही है, योगी भी बेकार हो गया, साधक भी बेकार हो गया, साधना भी बेकार हो गई।
आपको ये ऐसा है, बिना ज्ञान के कर्म कर ही नहीं सकते। इसलिए यजुर्वेद से पहले ऋग्वेद, ज्ञान है तो कर्म है, कर्म के साथ उपासना होती है। यदि आप कहते हैं कि ज्ञान की कोई आवश्यकता नहीं है, सामान्य ज्ञान तो चाहिए कि हम मनुष्य हैं, हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। मैं बौद्धिक पांडित्य की बात नहीं कह रहा हूँ। सामान्य मनुष्य को इतना केवल ज्ञान दे दिया जाए कि एक सर्वशक्तिमान सच्चिदानंद स्वरूप परब्रह्म की भक्ति करनी है, इसमें किसी को अड़चन नहीं है। आप जो उदाहरण दे रहे हैं कि सर्वान धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम प्रवज्य, उसमें कृष्ण का कहने का असर ये है कि अर्जुन, मैंने तुमको ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग सारी बातें कही हैं। यदि तुम इन अपने आचरण में नहीं उतार पा रहे हो तो मेरे वचनों में श्रद्धा रखो, क्योंकि योग दर्शन का शुद्ध सूत्र है समाधि सिद्धि ईश्वर प्रणिधानात्। परमात्मा पर यदि समर्पण की भावना आती है तो समाधि का मार्ग खुल जाता है। इसलिए समर्पण भावना की तरफ श्री कृष्ण प्रेरित कर रहे हैं और इसी गीता में उन्होंने श्रद्धा का महत्व बताया है। श्रद्धा और समर्पण के मार्ग पर जब अर्जुन चलेंगे तो एक दिन उन्हें ज्ञान में भी निष्ठा हो जाएगी, कर्म में भी निष्ठा हो जाएगी। ज्ञान, कर्म और उपासना, भक्ति, ये सभी एक दूसरे के पूरक हैं, इनको अलग नहीं माना जा सकता।
बड़ा लपेट हो गया। समर्पण करने के बाद भक्ति आ गई, ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी, किसी और पचड़े में पड़ने की जरूरत नहीं। यह योग योगेश्वर ने कहने की कोशिश की है। अब उसमें हम ज्ञान भी रख लें, निष्काम कर्म भी रख लें, सर्वभूत हिते रता, सभी प्राणियों की सेवा भी करना शुरू कर दें, ऐसा तो कोई व्यक्ति इस संसार में मिलना ही मुश्किल है। फिर सामान्य प्राणी करे तो क्या करे?
मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि आप केवल इतना मानते हैं कि मंदिर बना है, उसमें जाकर मत्था टेक लिए, पांच मिनट लगे, प्रसाद चढ़ा कर आ गए, और इसी आलस्यवाद की देन है। हम अपनी श्रद्धा की चादर ओढ़कर, अंधश्रद्धा की चादर में कहूंगा, हम पूरे समाज को अकर्मण्य, अज्ञानता के में कंठ तक डूबा हुआ बना बना रहे हैं। इसी का परिणाम यह है, हम कभी उन प्राणियों की पीड़ा का संग, पीड़ा का एहसास नहीं करते। जब तैमूर लंग आया होगा और केवल दिल्ली पहुंचते तक उसने दो लाख Hindu कैदियों को इसलिए मार दिया कि मेरा खुदा इससे खुश होगा। मोहम्मद गजनी ने लाखों की हत्याएं कराई, मोहम्मद गोरी ने हत्या कराई, अहमद शाह अब्दाली ने कराई, सिकंदर लोदी ने कराई। कभी हम इनकी पीड़ा का एहसास करते कि यदि इनको भी ज्ञान का मार्ग मिला होता, यदि मूर्ति पूजा में फंसे नहीं होते तो आज ये भी बोलते कि अयम में हस्तो भगवान, अयम में भगवत अयम में हस्तो विश्व भेजो, अयम शिव अवर्षना। ये तो भेड़ों की तरह, टिड्डी दल की तरह भागते नजर आते थे। कुछ हजार सैनिकों के सामने लाखों Hindu ऐसे असहाय होकर भागते थे, क्योंकि देख रहे थे कि हमारे भगवान की मूर्ति तोड़ी जा रही है, हमारे भगवान ही जब कमजोर हैं तो हमारी रक्षा कौन करेगा। इसलिए मूर्ति पूजा ने Hindu समाज को अकर्मण्य, आलसी और अज्ञानी बनाया है। सारी समस्याओं की जड़ यही प्रक्रिया है। जब तक हम एक चेतन परमात्मा की भक्ति नहीं करेंगे विशुद्ध भाव से, तब तक हमारी आध्यात्मिक उन्नति कभी नहीं हो सकती है।
मेरा आपसे एक प्रश्न है, जिस चीज़ को हमने किया नहीं, क्या हम उसके अंदर दोष या हमारे लिए उपयोगी है या नहीं है, ये साबित कर सकते हैं?
इसका अर्थ कि हम पीड़ा का एहसास करने के लिए हम अपनी गर्दन कटवा कर देखें कि कितना, कितनी पीड़ा होती है। हमें इतिहास से मालूम है कि अमुक समय में इतना अत्याचार हुआ और Hindu समाज में यदि शिक्षा होती, Hindu समाज एक परमात्मा की भक्ति करता तो वर्ण और जाति और संप्रदाय में नहीं बढ़ता। महमूद गजनवी में इतनी शक्ति नहीं थी कि पूरे भारत को जीतता, लेकिन सत्तर, सत्रह बार आकर के लूट लूट कर जा रहा है, सब आलस्य में बैठे हैं, सोमनाथ का मंदिर तोड़ा जा रहा है, वहां कहा जा रहा है कि नहीं भगवान स्वयं अपनी रक्षा करेंगे, और एक मांसाहारी, शराबी, विषयी व्यक्ति गदा के प्रहार से सोमनाथ के मंदिर को तोड़ता है, इतना धन ले जाता है कि तीन हजार ऊंटों पर उसको लादना पड़ता है। इतनी धन संपदा यदि शिक्षा के प्रचार में लगाई गई होती तो शायद मुझे नहीं लगता कि महमूद गजनवी इस देश में घुसने का साहस करता। पूरे देश को अकर्मण्य और आलसी बनाने वाली ये मूर्ति पूजा है। सारी समस्याओं की जड़ यही मूर्ति पूजा है। जब तक ये रहेगी न ज्ञान फैलेगा, न भक्ति फैलेगी, न वैराग्य फैलेगा, न एक परमात्मा पर श्रद्धा होगी और Hindu समाज जाति और संप्रदाय में लड़ता रहेगा।
जो व्यक्ति अपने हृदय में ईश्वर को मानता है, क्या उसके ऊपर अत्याचार नहीं होते?
जब हम आहुति देते हैं तो स्वाहा शब्द का प्रयोग करते हैं। स्वाहा का अर्थ क्या होता है? सु आयत वा सुम्प्रायत वा स्वाहतम हविष ज्योत। हम दूसरों से वैसा ही व्यवहार करें जैसा हम उसके प्रति चाहते हैं। यजुर्वेद के चालीसवें अध्याय में कहा गया है कि हम सबके अंदर तत्व का मोह का सो का यो एकत्वम अनुपश्यत। हम सभी प्राणियों में एक चैतन्य को देखें। जो यदि हम जिस दिन ऐसी भावना कर लेंगे, हमें शूद्र से घृणा नहीं होगी। हम अपने भाइयों को दलित करके तिरस्कृत नहीं करेंगे। हम ये नहीं कहेंगे तुम्हारे मंदिर में घुसने से हमारा भगवान अशुद्ध हो जाता है। साबुन का कार्य है मैल को हटाना। साबुन यदि मैल से अशुद्ध होता है तो कैसा साबुन है? यदि परमात्मा भी किसी दलित के मंदिर में प्रवेश करने से अशुद्ध हो जाता है तो मैं उसको परमात्मा नहीं मानता। और ये छूत छात पैदा करने वाली यही मूर्ति पूजा है। अभी कुछ दिनों, कुछ माह पहले हिमाचल में काली देवी के मंदिर में दलितों ने प्रवेश करना चाहा और तरुण विजय भी उनके साथ थे कि नहीं, इनको प्रवेश का अधिकार मिलना चाहिए। वहाँ उच्च वर्ण के लोगों ने सबको मारा पीटा, तरुण विजय भी घायल हुए थे। ये कुछ वर्ष पहले मैंने पत्रिकाओं में पढ़ा था। आप सोचिए, चारों Veda ओं में कहीं काली का वर्णन नहीं, ये तो मार्कंडेय पुराण की कल्पित कहानी है और आलंकारिक वर्णन है। उसके मंदिर में जाने पर एक सांसद को मार खानी पड़ती है, तो Hindu धर्म का अंधविश्वास ये चरम पर है और मैं इसका पूर्णतः विरोध करता हूँ कि मंदिर में जाने से किसी को रोका जाए। पहले तो उस मंदिर में परमात्मा है ही नहीं, जिनके हृदय में परमात्मा बसता है उस परमात्मा को तो आप धक्के देकर मारते हो कि तुम छोटी जाति के हो, तुम्हारे घुसने से मंदिर अशुद्ध होता है। तो ये पूरी प्रक्रिया ही अंधकारपूर्ण है।
मेरा जो प्रश्न अत्याचार से था, मेरा अत्याचार से प्रश्न ये था, जैसे कि वर्तमान समय में हमने देखा है, जो लोग ईश्वर को अपने हृदय में भी मानते हैं या जो नहीं मानते कि ईश्वर मंदिर में रहता है, देखने में आता है, अभी मुंबई में बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे कुछ समय पहले, अन्यथा जगह भी होते ही रहते ही हैं, तो क्या वो लोग नहीं मरते? आप ये आक्षेप लगा रहे हैं कि जो व्यक्ति मूर्ति को मानते थे उनके ऊपर तो जब महमूद गजनवी ने अत्याचार किया, उन्होंने मारा काटा, तब मूर्ति उनकी रक्षा करने नहीं आई, क्योंकि मूर्ति में ईश्वर विद्यमान नहीं है। तो मेरा प्रश्न यह है, जो व्यक्ति की ईश्वर को अपने हृदय में मानता है, तब ईश्वर ईश्वर उसको बचाने क्यों नहीं आता?
ईश्वर उसके अंदर पुरुषार्थ की शक्ति देता है। इसलिए Veda में, यजुर्वेद में एक मंत्र कहा गया है, सहो वस सहो मई दही, ओजो वस ओजो मई दही, तेजो वस तेजो मई दही, मन्यु वस मई दही, वीर्यम वस वीर्यम मई दही। यदि व्यक्ति यह सोचता है कि परमात्मा सर्वशक्तिमान है, जो जिसका चिंतन करता है वैसे ही होता है। यदि हम सर्वशक्तिमान, निर्विकार, अनंत ज्ञान बल से युक्त उस परमात्मा का ध्यान करते हैं तो हमें कभी भी असहाय असहायता का अनुभव नहीं होगा। एक जड़ मूर्ति जिसको किसी मूर्तिकार ने बनाया है, उसमें मूर्ति की मूर्तिकार की कला दिख रही है। हम उसमें प्राण प्रतिष्ठा करते हैं, उस सर्वशक्तिमान परमात्मा का उपहास उड़ाते हैं कि परमात्मा तुम हमको क्या बनाओगे, हम तुम्ही को बनाएंगे, तुम हमको मुक्ति क्या देखो, देखो तुमको हमने कैद खाने में कैद कर रखा है। ये मूर्ति पूजा केवल उपहास है परमात्मा की।
वर्तमान समय में एक बात देखी जाती है कि दो व्यक्ति, दो पुजारी, एक मंदिर, एक किसी मंदिर का पुजारी और दूसरे किसी अन्य मंदिर का पुजारी है, उनकी अगर आपस में किसी बात पे नोकझोंक हो जाती है तो यह नहीं सोचते कि मंदिर आखिर हमारी नोकझोंक का निपटारा करेगी। वो कुछ निर्णय स्वयं लेते हैं। उनकी मंदिर के ऊपर आस्था होती है, लेकिन व्यक्तिगत जीवन में, अपने दैनिक जीवन में वो सारे निर्णय स्वयं ही करते हैं। अब मेरा आपसे एक प्रश्न है, आपने आक्षेप लगाया कि निश्चित रूप से बाहर से मुगल आए, उन्होंने मूर्ति तोड़ी और मूर्ति तोड़कर उन्होंने हिंदुओं को मारा और सारा धन लूट कर ले गए। जब वर्तमान, जब मैंने आपको उदाहरण दिया कि दो पुजारी भी जब आपस में लड़ते हैं तो वो किसी ईश्वर को या मूर्ति का सहारा नहीं लेते, ये तो आपके द्वारा बताई गई कल्पित घटनाएं हैं जिनका आप उदाहरण दे रहे हैं मूर्ति पूजा को बदनाम करने के लिए। निश्चित रूप से उस समय पर भी पुजारियों ने, लोगों ने मुगलों का सामना करने की कोशिश की, लेकिन जब उन्होंने देखा कि हाँ मुगल हम पर अधिक भारी हैं, तब वो बेचारे अपनी प्राणों की रक्षा करने के लिए उस मंदिर को छोड़कर भागे। क्योंकि अगर आप ये बोल बोल रहे हैं कि उनकी मूर्ति टूट गई थी इसलिए वो भागे, ऐसा नहीं है। क्यों? उसका उदाहरण मैं आपको दे ही चुका हूँ। दैनिक जीवन में हम मूर्ति को अपने किसी भी कार्य को सिद्ध करने के लिए बीच में नहीं लाते। अगर मुझे फल खरीदने हैं, कोई इतना मूढ़ व्यक्ति इस ब्रह्मांड में नहीं है जो ये बोलता हो कि मूर्ति मुझे फल ला कर देगी। हर व्यक्ति साधारण पुरुषार्थ अपना करता ही है। उस समय पर भी ऐसा ही हुआ। या आप जैसे व्यक्ति जो आज ज्ञान की बात करते हैं और जो सिर्फ मूर्ति पूजा को बदनाम करना चाहते हैं, ये आप हमारे ऊपर एक आक्षेप लगा रहे हैं जिसका कोई भी प्रमाण नहीं है। ढाई हज़ार साल पहले तो आप थे नहीं कि आप यह प्रमाण दे सके कि मूर्ति तोड़ी और सब भाग गए। मैं कहता हूँ उन लोगों ने हम लोगों को उस टाइम पर जो Hindu थे, जो पुजारी थे, उनको मारना शुरू किया। वो बेचारे डर डर कर भाग गए क्योंकि उनको अपने प्राण बचाने थे।
यह बताइए, सोमनाथ के मंदिर में जो हिंदुओं की हार हुई उसका मूल कारण देवदासी का एक देवदासी के प्रति मोह था जो मंदिर के पुजारी के लड़के में था। उस देवदासी को पाने के लिए उसने जाकर महमूद गजनवी को भेद बताया था कि इस रास्ते से जाओगे तो तुम सबको विजयी कर लोगे, और यही हुआ। मोहम्मद बिन कासिम के समय जब दाहिर सेन विजयी होने वाले थे, क्योंकि दाहिर सेन के पास तीस हजार की सेना थी, मोहम्मद बिन कासिम के पास केवल छह हजार की सेना थी, तो एक मंदिर उस वहां के एक पुजारी ने ही जाकर के मोहम्मद बिन कासिम को भेद दिया कि इस मंदिर की ध्वजा काट दो तो Hindu सेना भाग जाएगी, और वही हुआ। ध्वजा के कटते ही दाहिर सेन की सेना सारी भग गई और परिणाम यह हुआ कि तीस हजार की सेना भग जाती है, देश गुलाम होता है। मंदिरों के नाम से होने वाले अंधविश्वास के कारण ही यह देश गुलाम हुआ।
जो आपने ये बात कही है कि पुजारी, मंदिर के पुजारी ने सारी सूचना मुगलों को जाकर दी, तो इसमें मूर्ति का क्या दोष है?
इसलिए कि यदि वो पुजारी धर्मशास्त्रों का अध्ययन किया होता तो कभी ये अपराध नहीं करता। धन के लोभ में उसने जो भी देश के साथ विश्वासघात किया उसका परिणाम उसे भी तो मौत की सजा उसको भी मिली। देवदासी के प्रयास में पुजारी के लड़के ने जो किया, क्योंकि आप ये बताइए, जिस देश में गार्गी, अपाला और घोषा, विश्वावारा जैसी ब्रह्मवादिनी महिलाएं होती थी, आज उस नारी जात को अपने मंदिरों में मूर्तियों के आगे नाचने के लिए रख लिया कि ये नाच नाच कर देवता को खुश करेंगे। क्या Veda में इसकी आज्ञा है? क्या हमारी मातृशक्ति मूर्तियों के आगे नाचने के लिए थी, जो पुजारियों के और पंडे महंतों के शोषण का शिकार होती रही थी? ये देवी दासी प्रथा धर्म के नाम पर कलंक है और इस देश की संस्कृति के नाम पर कलंक है। ये प्रक्रिया मंदिरों से शुरू होती है। इस प्रक्रिया में एक कुछ राजाओं को खुश कर लिया जाता था, कुछ धनिक वर्ग खुश रहता था। शूद्र और नारी का तिरस्कार करने के लिए ये पौराणिक परंपरा है जिसमें पूरे समाज को अशिक्षित कर दिया। यदि अल्लाह रुदल और पृथ्वीराज चौहान और जयचंद किसी गुरुकुल में पढ़े होते, इनको अच्छी शिक्षा मिलती, तो कभी भी यह देश गुलामी की जंजीरों में नहीं जकड़ता।
मूर्ति के सामने भाव विभोर होकर नाचने में, नृत्य करने में, ईश्वर को रिझाने में जिस प्रकार से मीरा किया करती थी, उसमें आपको दोष क्यों दिखता है? ये तो हमारे देखने वाले की आंखों में दोष है। एक स्त्री जब अपना सब कुछ सर्वस्व कुर्बान करके उस भाव विभोर होकर जिसको ईश्वर साक्षात प्रकट प्रकट दिख रहा है मूर्ति के अंदर, आपको जड़ मूर्ति दिख रही है, लेकिन आप नाचने वाले से आपने कभी पूछा है? दूसरा मेरा प्रश्न आपसे, क्या आपने कभी मूर्ति पूजा की है?
मूर्ति पूजा बचपन में मैं भी सिर झुकाता था, लेकिन जब मुझे ज्ञान का प्रकाश हुआ तो अब तो कोई गर्दन भी काट देगा तो मैं मूर्ति के आगे सिर नहीं झुका सकता।
ले
और मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि जब तक आप अंतर्मुखी नहीं होंगे तब तक आपका मन का निग्रह नहीं हो सकता, चित्त की वृत्तियों का निग्रह नहीं हो सकता। मंदिरों में जो छप्पन भोग चढ़ाए जाते हैं उसको खाने वाले कभी जितेंद्रिय हो जाए, कभी भी संभव नहीं है। भर्तृहरि ने कहा है, वात अम्बु पर्ण असना विश्वामित्र पराशर प्रवृत्ति वात अम्बु पर्ण असना ते अपि स्त्री मुख पंकजम सुललितम दृष्ट्वा एवं मोहंगता। जब विश्वामित्र और पराशर जैसे वायु और पत्ते का सेवन करने वाले कामासक्त हो सकते हैं तो आप सोचिए, लोगों ने मूर्ति को परमात्मा मानकर अपनी पुत्रियों को सौंप दिया था। वो मंदिरों में रहती थी, उनको Veda शास्त्र की शिक्षा नहीं, ब्रह्मचर्य की शिक्षा नहीं, किन मूर्ति के सामने नाचना और पौष्टिक पदार्थों का भोजन करना, कहाँ से उनमें त्याग, तप और समाधि की प्रक्रिया आ सकती। इसलिए ये प्रक्रिया ही दूषित है। देवदासी की परंपरा धर्म और संस्कृति के नाम पर कलंक है। मैं इसका हमेशा विरोध करूंगा।
आपने जब मूर्ति की पूजा की, क्या आपको मूर्ति के द्वारा कभी कोई ज्ञान, दर्शन इत्यादि हुआ?
वो तो बचपन में नादानी की अवस्था में की। सब लोग कहते थे कि करो तो मैं करता था, लेकिन जैसे ही ज्ञान का प्रकाश हुआ, चौदह वर्ष की अवस्था के पश्चात मैंने कभी भी किसी मूर्ति के आगे सिर नहीं झुकाया है।
नादानी में जो करना था वो तो कर चुके। अगर जानबूझकर, समझबूझकर, लिख पढ़कर अगर हम मूर्ति पूजा करते हैं तो उसमें दोष कहाँ से आ गया?
आप तो मेरी बात का समर्थन कर रहे हैं।
इसलिए इसलिए नहीं नहीं, अभी बात हमारी पूरी नहीं हुई। आपने मेरी एक बात का समर्थन कर दिया है, इस नाते से मेरा भी कर्तव्य हो जाता है कि मैं सिर्फ आपकी अपे आपकी आ, आ, इतनी उपेक्षा न करूं और सिर्फ प्रेक्षा ही न करता रहूं। आपने जब कहा कि अगर सर्वशक्तिमान की उपासना की जाती है तो जिसकी जैसे उपासना की जाती है उपासक वैसे ही हो जाता है, ये आपने हमारे पक्ष की बात कही कि अगर हम मूर्ति भी बना करके उसे सर्वशक्तिमान कम से कम भौतिक दृष्टि से, अलौकिक दृष्टि से, दिव्य दृष्टि से या पारलौकिक दृष्टि से नहीं सही, वो हमें सर्वशक्तिमान लगता है तो मैं भी सर्वशक्तिमान हो जाऊं, रही बात एक और आपने कही कामासक्त की, मैं तो कहता हूँ कि ध्यान का ढोंग करने वाले और पालथी मार कर बैठने वाले, निराकार की, निराकार पर ध्यान करने वाले और ईश्वर प्रणिधान इत्यादि कुछ जो अष्टांग योग का है उसकी साधना करने वाले, उनमें से कितने लोग उस समाधि को प्राप्त कर चुके हैं जहाँ जाने के बाद नहीं लौटते। ये सबको प्राप्त हो जाए तो मैं तो कहूँगा कि विंध्याचल पर्वत समुद्र पर तैरेगा।
ये बात मैं कहना चाहूँगा, आपने तो अपनी ही बात को स्वयं खंडित किया। एक मूर्तिकार मूर्ति बनाता है और वो सर्वशक्तिमान परमात्मा बन जाती है, तो इसका मतलब कि मूर्तिकार ने सर्वशक्तिमान परमात्मा को पैदा कर दिया। आपका
की बात कही मैंने, मूर्तिकार की नहीं।
मुझे मुझे, मैं बीच में, मैं मैं बीच में एक बात कहना चाहूँगा। आपने भी तो हमारे पक्ष की स्थापना कर दी है। आपने, मैंने आपसे प्रश्न पूछा कि क्या आपने मूर्ति पूजा की है? आपने बोला हाँ मैंने नादानी में की है। मैं यही सिर्फ कहना चाहता हूँ, अगर आप उस टाइम भक्ति भाव अपने हृदय में आपने जगाया होता, आपके अंदर मूर्ति के प्रति भाव होता जैसा नामदेव के अंदर था, नामदेव भी आपकी उम्र के रहे होंगे, तो निश्चित रूप से आपको कुछ दर्शन हुआ होता। लेकिन आप नादानी में ही रह गए और मुझे लगता है कि शायद निश्चित रूप से आपने अपने जीवन को एक अलग राह पर ले गए और अज्ञानता में आप भटक गए हैं। देखिए, मेरा मेरा एक और सुन लीजिए, क्योंकि उम्र से तो कोई अर्थ होता नहीं, नादानी कोई चीज़ है नहीं, ये तो अज्ञानता है।
मूर्ति पूजा जिसको
क्योंकि आपने सोचा था बचपन से आपके भाव रहे होंगे कि मूर्ति तो एक जड़ पदार्थ है, लेकिन नामदेव जी बचपन से उनके अंदर निर्मल हृदय रहा होगा। तो इसलिए मैं यही कहूँगा आपको, इस नादानी को अब छोड़ दीजिए, जो भूल पहले कर चुके हैं इस भूल को बार बार ना करिए। ज्ञानी व्यक्ति वही होता है जो अपनी भूल को सुधारता है। इस भूल को सुधारिए और ये अष्टांग योग इत्यादि छोड़िए और अपनी यात्रा को आगे बढ़ाइए।
यह बात यह बात ध्यान में रखिए। पहली बात तो यह है, जो आप, जो मैंने कहा कि नादानी में जब मैं बारह तेरह साल का था तो उस समय करता था। हाँ, ये मैं बता दूँ कि चौदह वर्ष की अवस्था के बाद तो मैंने प्रतिदिन दस दस हजार गायत्री मंत्र का जप किया है और उस अवस्था में मैं मूर्ति के आगे कभी नतमस्तक नहीं हुआ। मैंने बड़े बड़े तीर्थों में करोड़ों के मंदिरों को देखा है, लेकिन सिर झुकाना भी मुझे स्वीकार नहीं था। मैं उस चेतन के आगे सिर झुका सकता हूँ जो असहाय है, जिसको कोई पूछने वाला नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि परमात्मा की बनाई हुई मूर्ति है, इसके हृदय को कोई पीड़ा नहीं पहुंचनी चाहिए। लेकिन एक तरफ कोई भूख से बिलबिला रहा है, प्यास भोजन के, के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है, और एक तरफ पत्थर के भगवान, लकड़ी के भगवान छप्पन भोग खा रहे हैं। मूर्ति को बनाने वाले अपना व्यवसाय चला रहे हैं और मनुष्य एक मूर्ति को बनाकर कहता है कि यह सर्वशक्ति परमान परमात्मा है, और परमात्मा की बनाई हुई मूर्तियां उसके सामने साष्टांग दंडवत प्रणाम करती हैं, उससे भीख मांगती हैं कि हमें मुक्ति दो। तो कहीं ना कहीं यह आध्यात्मिक मर्यादा का उल्लंघन हो रहा है।
साइंटिस्ट मैंने देख रहा था कि मंदिर की साइंटिफिक बेसिस कुछ है। तो ऐसा पाया गया कि पुराने ज़माने में मंदिर ऐसी जगह बना जाता था जहाँ धरती के उत्तर दक्षिण की जो मैग्नेटिक वेव्स आते हैं वो टकराते हुए ऊर्जा जाते हैं। कोई कोई जगह वेव्स इकट्ठा होता है ज़्यादा, तो उधर मूल स्थान बनाते थे, एक मूर्ति बनाते थे, कोई खास करके देव का ना हो, एक मेटल का या पत्थर का एक बना जाता है उसे। वो पत्थर और मेटल ऐसा स्पेशल है कि वो एनर्जी को खींच सकते थे और उसको रेडिएट करते हैं बाहर की तरफ। तो उसके अराउंड एक मूल स्थान बनाते थे, छोटा सा, एक ही छोटा सा दरवाजा अंदर जाने का, और एक गोपुर बनाता जाती वो एनर्जी वहाँ कॉन्सेंट्रेट होता था और उसके अंदर आरती करते हैं लाइट। तो उसके बाद स्टेप्स में चढ़ते हैं, जूते उतार के जाते हैं ताकि वो एनर्जी जो है आपके पाँव से अंदर आ सके, पॉजिटिव एनर्जी। घंटी बजाते थे और घंटी की जो आवाज़ जो चलते सात घंटे तक उसके एको होता है और एको भी उस फील्ड को बढ़ावा देता है। और फूल फूल चढ़ाते हैं या प्रसाद जो तीर्थ जो बोलते हैं उसमें कोई वस्तु डालते हैं। ये पांचों अपने सेंसेस को ओपन करते हैं, उसके वजह से आपके मस्तिष्क खुल जाते हैं, जिसके पॉजिटिव एनर्जी चढ़ जाता है। ये पॉजिटिव एनर्जी की वजह से आप ध्यान भी कर सकते हैं, भक्ति भी कर सकते हैं, क्या इसमें कोई वांदा है? और इसके अलावा इसके आगे आदमी कुछ करना चाहिए?
मंदिरों में कोई समाधि लगाने वाला, ध्यान लगाने वाला तो न कभी हुआ है, न कभी हो सकेगा। आप जिस भी तीर्थ में जाइए, जहाँ मंदिरों के घंटी घड़ियाल बजते हैं, वहाँ कोई ध्यान नहीं लगा सकता। ये वास्तुकला वालों ने आज आजकल एक ऊर्जा नाम की ऐसी मनगढ़ंत व्याख्या कर रखी है। मानसिक शक्ति को ये लोग ऊर्जा के नाम से कहते हैं। जो व्यक्ति ध्यान करता है उसकी बौद्धिक, मानसिक, आत्मिक तीनों शक्तियां बढ़ती हैं। और आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ, जिसने अपनी आत्मा के अंदर उस परब्रह्म का साक्षात्कार कर लिया, जैसे नदी सागर में मिलती है तो सागर का रूप ले लेती है, वैसी परमात्मा से जुड़ने वाला उसकी तरह अनंत प्रेम का, अनंत आनंद का भोक्ता हो जाता है। और ये तो घंटी घड़ियाल छोटी छोटी बातें हैं, उस शोर शराबे में भला न कोई अध्ययन कर सकता है, न शांति मन से रह सकता है। आजकल आरती में इतने जोर जोर से नगाड़े बजते हैं, शंख घड़ी घड़ियाल बजते हैं, पता ही नहीं चलता कि आरती में कहा क्या जा रहा है। इस तरह की पूजा पाठ की पद्धति कहीं भी लाभदायक नहीं है।
नहीं, वो पूजा पाठ नहीं था, मैं साइंटिफिक बोल रहा जो मंदिर सुनिए, आप सुन लिया पाए, आप उसको गलत समझा। मैं वहाँ पूजा पाठ करने की बात नहीं की, पूजा पाठ करने की बात नहीं कर रहे उधर। उधर एक एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर आ सकता है, जो ऑर्डिनरी आदमी काम काज करते घूमते रहते हैं वो होता नहीं है। सुन लीजिए, तो वो एनर्जी पाने के बाद मैं वहाँ ध्यान करने को नहीं बोल रहा हूँ। वो गंडी एक ही बार बजाते, जाते वक्त, अंदर जाते वक्त बजाते हैं, करते, वो पांचों सेंसेस के मस्तिष्क के ऊपर होता है और एक पॉजिटिव सातों द्वार खुलता है, लिखा गया साइंटिफिक बेस से, वशिष्ठ भी बनाया जाता है। पर उसके वजह से आदमी का खुलता हो, सातों द्वार और मस्तिष्क खुलता है, उसके वजह से आप कहीं पे भी जहां भी जाके आप ज्ञान करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए, मस्ती करना चाहिए, कर नहीं सकता। मैं वहीं करना ही नहीं बोल रहा हूँ, घंटी बजाते रहने को नहीं बोल रहा हूँ। एक ही बार घंटी बजा, उसके एको सात सेकंड तक वहाँ एको होता है और वो एब्जॉर्ब होता है उसमें। तो मैं वहाँ भक्ति, वहाँ पूजा पाठ करने की बात ही नहीं हो रही इधर।
नहीं, एक बात है, लेकिन वो स्थान तो हर गांव-गांव में सुलभ नहीं, स्थान विशेष ही होंगे।
नहीं है।
भारतवर्ष में लाखों गांव हैं, उन, उन गांवों के लोग कहाँ जाएंगे, नगरों के लोग कहाँ जाएंगे? अब Sarsawa में वो स्थान तो है नहीं, तो यहाँ से कहाँ जाएगा? उस स्थान की खोज में तो सारी उम्र लग जाएगी। पहली बात तो यह है हाँ कि सातों द्वार खुलते हैं तो शरीर के नौ द्वार तो पहले से खुले पड़े हैं।
नहीं। तो मतलब मैं वहाँ पूजा पाठ करने की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर अगर आपकी एनर्जी पॉजिटिव एनर्जी जब अंदर आता है, आप अच्छी तरह ज्ञान कर सकते हैं ना, ध्यान कर सकते हैं भी।
ये पॉजिटिव एनर्जी और निगेटिव एनर्जी गलत शब्द ही गलत है।
नहीं नहीं स्वामी जी, ये ये रिकॉर्डेड साइंटिफिक फैक्ट है, आप इसको नकार नहीं सकते।
नकारात्मक विचार रजोगुण और तमोगुण के कारण
ये पुराने जमाने, आज के लोग मंदिर वहीं नहीं बनता, जानता हूँ। पुराने मंदिरों के बाद ऐसी जगह पे ही बनाते थे, पुराने जनों को मालूम पड़ता था कि यहाँ एनर्जी का फील्ड है बराबर। अभी भी कच्छ के वहाँ पे जब एक जगह जाए और पहले आपको खुद कार मूव करता है आगे पीछे।
वो पृथ्वी की आकर्षण शक्ति है।
हाँ तो है, एक मैं भक्ति और उसकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, एनर्जी की बात करते हैं, पॉजिटिव एनर्जी, और वो आपकी नेगेटिव एनर्जी निकालता है, पॉजिटिव जाता है, उस पॉजिटिव एनर्जी से आप जो कहना चाहते कर सकते हैं, बोल रहा हूँ।
नहीं तो क्या हमें परमात्मा की,
तो उसका मार्गदर्शन दीजिए, आगे जाके क्या कर सकते हैं आदमी।
लेकिन एक बात बताइए, तो क्या हमें परमात्मा की भक्ति के लिए कच्छभुज जाना पड़ेगा? यहाँ बैठ के हम परमात्मा,
ये कच्छ बोझ नहीं आने को कहाँ पे मुझे मैं, ये एनर्जी अंदर आने से क्या बात है, आदमी इसलिए पकड़ सकता है फिर।
ऐसा तो किसी भी Veda उपनिषद किसी ग्रंथ में नहीं है। वास्तुकला वालों ने
बट उसमें क्या, उसमें साइंस तो लिखा नहीं है ना, ये साइंटिफिक फैक्ट है।
कौन सी साइंस में लिखा?
अब अभी वो कहीं भी उठा के दिए, ये साइंटिफिक फैक्ट है।
तो विज्ञान ये भी आध्यात्मिक विज्ञान ये कहता है कि आपकी चैतन्य आत्मा परम चैतन्य के आनंद के सागर की लहर है। हम सीधे परम चैतन्य पर ब्रह्म से ही सारा आनंद और सारी ऊर्जा क्यों न प्राप्त कर लें?
जब आदमी पहले परब्रह्म को पहचानता है नहीं, ये तो शुरुआत तो हो सकता है।
क्या जरूरत है पृथ्वी? सबको मालूम है। यही कह करके तो हमने सबको असहाय बना दिया कि तुम्हें कुछ ज्ञान प्राप्त नहीं होगा।
सबको कैसे मालूम परमात्मा स्वामी जी?
Veda में कहा गया कि श्रवंत विश्व अमृत पुत्र।
तो Veda कौन पढ़ता है अभी?
नहीं नहीं, मैं बात कर रहा हूँ, सुनो, तुम अमृत पुत्र हो और आप अपने को असहाय मान रहे हैं,
कोई जानता भी नहीं है। स्वामी जी आप जानते हैं, मैं भी नहीं जानता हूँ। मैं आस्ते आस्ते मालूम पड़ा परमात्मा कौन है, पहले मेरे को परमात्मा को पहचानता।
तो ये मूर्ति पूजा का दोष है जिसने आपको आप तक ज्ञान का प्रकाश नहीं फैलने दिया। जिस देश में, मैं एक बात कहना चाहता हूँ, अभी मैंने आपको बताया सबरीमाला मंदिर की वार्षिक आय कितनी है, तिरुपति मंदिर की वार्षिक आय कितनी है।
तो
तिरुपति मंदिर चाहे तो हर वर्ष हजार करोड़ जो बचत करता है, जिसको गवर्नमेंट अपने खाते खजाने में ले लेती है, हजार करोड़ से सौ सौ करोड़ के सौ विश्व, कितने विश्वविद्यालय हर वर्ष दस विश्वविद्यालय प्रति वर्ष बन सकते हैं।
हम शबरीमाला की बात हूँ।
देश के जितने मंदिर जिनको भारत सरकार ने अधिग्रहित कर रखा है, यदि वो पैसा शिक्षा में लगाया जाए, स्वास्थ्य में लगाया जाए, तो अपने आदिवासी बंध जिनको हमारे सगे भ्राता है, उनको हमने दलित कहा है, उनको बन, बनों में पशुओं जैसी जिंदगी व्यतीत करने के लिए छोड़ रखा है। कभी हमारी पीड़ा उनके लिए होती है? हम पत्थर के नारायण को तो भोग लगाते हैं, साक्षात नारायण रहता है, उसको दो मुट्ठी अन्न नहीं देते, भगा देते हैं अपने दरवाजे से। ये हमारी कैसी अंधविश्वास की भक्ति है?
अभी आप शबरीमाले की बात की तो उसमें एक बात है कि वो, वो जो मकर संक्रांति के दिन जाते हैं तो आभूषण जो चढ़ाने का होता है वो पंपा के राजा के घर पे रहता है, नीचे होता है। तो वो जो एक आदमी जो उसको छः छः महीना कुछ फास्ट रखता है और ये आभूषण का पेटी सर पे रख के वहां तक मंदिर जाता है।
ये टीवी में दिखाया गया है, वो चलते जाते पूरा पेटी घूमता है सर पे। ये नेशनल टीवी में टेलीकास्ट किया जो मार्च चलता है तो उस टाइम ये पेटी घूमता है, पूरा दिखता है। उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ऐसा है, ऐसे ही चमत्कार जैसे ज्वालामुखी ज्वालामुखी देवी का मंदिर है, सभी स्थानों में चाहे सोमनाथ का मंदिर था, अंधविश्वास की परंपराएँ कहानियाँ गढ़ दी जाती है। सबसे बड़ी बात देखिए, हर मंदिर के साथ अंधविश्वास जुड़ा हुआ है। तिरुपति मंदिर में चढ़ावा इसलिए चढ़ता है कि एक अंधविश्वास फैला दिया गया है कि जो यहाँ
उसके वजह समझिए, ये जो दिख रहा है नेशनल टीवी में दिखाया गया है, वो चलते जा रहा है, घूम रहा है, दिख रहा है आपको।
नेशनल टीवी को दिखाने वाला
अभी अंधविश्वास कैसा होगा? जो दिख रहा है, नजरों दिख रहा है।
टीवी टीवी ने तो ये भी प्रचारित कर दिया कि गणेश जी दूध पीते हैं, गणेश की मूर्ति दूध पीती है, उसको भी टीवी ने प्रचारित कर दिया।
नहीं, ये ऐसा नहीं है, ये एक्चुअल हर साल दिखाया जाता है। नेशनल टीवी टेलीकास्ट करता है, वो दिखता है। मैंने खुद देखा, मैंने आश्चर्य हुआ। मेरे को मानने तो मैं भी मानता नहीं था।
अभी
मैंने देखा था, सर पे घूम रहा है वो।
अभी थोड़ी देर पहले अंकुर जी ने ये बात कही थी कि वहाँ राधा कृष्ण प्रतिदिन प्रकट हो जाते हैं, प्रतिदिन ये हो जाते हैं। जब मुगल आक्रमणकारियों ने, तुर्कों ने, अफगानों ने मथुरा को लूटा, द्वारकाधीश मंदिर को खंडित किया, आखिर राधा कृष्ण की एक नज़र से सारी यवन सेना ध्वस्त हो सकती थी। उनको अपनी ही मूर्ति के खंडित होने की का ध्यान क्यों नहीं रहा? ये जो मूर्तियों में चमत्कार की बातें कहते हैं, उसमें कोई
ये मूर्ति नहीं है, ये इंसान है। इंसान के सर पे सर रखा हुआ आभूषण का, वो घूम रहा है।
वो बात तो छोड़िए, एक अंग्रेज़ ने अपने संकल्प बल से घड़ी की सुइयों को उल्टा दिशा में चला दिया था। कोई भी व्यक्ति,
ये वो सेम आदमी हर हर साल में नया आदमी है, वो संकल्प का सवाल ही नहीं पैदा होता होता।
मैं इसके बारे में कुछ अभी कहने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन मुझे विश्वास है कि जड़ मूर्ति में स्वतः प्रक्रिया नहीं होती।
एक मूर्ति का
यदि
पर यह मूर्ति की बात ही नहीं हो रही समझ में। मैं वो जो दिख रहा है, ये चमत्कार आप मानते हो कि नहीं मानते हो?
आपका ही कथन है, मैं एक चीज़ मानता हूँ, आपका ही कथन है, अमीबा को भी यदि बिजली के करंट से प्रताड़ित किया जाए तो अपने बचने का उपाय खोजता है।
हाँ।
मूर्ति तो खंडित होती रही भगवान की, और मूर्ति अपने बचने का रास्ता नहीं खोल पाई, उससे अच्छा तो एक अमीबा है।
सामने मूर्ति की बात क्यों ला? मैं मूर्ति की बात ही नहीं कर रहा हूँ ना। मैं ये चीज की बात कर रहा हूँ जो मैं देखा उसके बारे में आप क्या बोलना चाहते हैं?
आप उसी की तो महिमा गा रहे हैं, उसमें कुछ रहस्य होगा।
ओके, अंधविश्वास है,
टीवी के कथन पर हमें विश्वास नहीं जब तक मैं जाँच न करूँ।
कथन नहीं है, टेलीकास्ट करते जा रहे हैं, आप देखते जाइए, वो लेके सर पे रखते मार्चिंग वहां पहुंचते तक दिखाया जा रहा है, पूरा तीन घंटे का दिखा रहा है।
टी,
इसमें उसमें आर्टिफिशियल क्या हो सकता है?
टीवी के चैनल अपनी पॉपुलैरिटी के लिए कुछ कुछ भी कर सकते हैं।
नहीं समझिए, एक चैनल नहीं, हर ये पूरा का पूरा रिले करता है, रनिंग कमेंट्री जैसे क्रिकेट दिखा रहा है वैसा है।
चलिए प्रसंग वो नहीं है, जो चीज Veda सम्मत नहीं है वो हमें स्वीकार नहीं।
ये बात नहीं होता, मैं ये नजरों में देखा हुआ है।
कार्तिक,
अब Veda के समझने माने ये बात अलग है और नजरों से देखता है वो बात अलग है।
चलिए, लेकिन आखिर भगवान शिव के पुत्र, भगवान शिव के पुत्र हैं कार्तिकेय, उनका मंदिर है।
ऐसा कुछ हो सकता है चमत्कार की नहीं।
यदि कार्तिकेय के मंदिर में कुछ चमत्कारी घटनाएँ हो सकती हैं तो इसमें कौन सी, मान लीजिए कि कौन सी बड़ी बात है। सर्वशक्तिमान परमात्मा तो न कार्तिकेय है न भगवान शिव है। भगवान शिव तो योगीराज हैं और कार्तिकेय देवों की सेना के सेनापति हैं, लेकिन है तो ये ये भी जीव ही भी हैं। हम इनको परमात्मा क्यों माने? हम कार्तिकेय के मंदिर में क्यों दर्शन करने जाएँ?
सामने परमात्मा मानने की बात नहीं कर रहे, परमात्मा सर्वशक्तिमान है, वो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन जो छोटे छोटे भी मंदिर जो ये या दिखाई दे रहा है, इसके बारे में आप क्या बोलेंगे?
तो
उसको नकार नहीं सकते आप पूरी तरह से। ये बिल्कुल झूठ है, ये नहीं बोल सकता, ये सच है।
तो अपने योग बल से, संकल्प बल से ऐसी घटनाएँ की कराई जा सकती है।
किसकी संकल्प है अभी तक? किसकी संकल्प है?
अब मुझ, मैं उसकी तहकीकात मुझे जाना पड़ेगा, तब मैं कुछ कहूँगा।
हाँ देख लीजिए पहले। दूसरी एक, ओके।
आपने प्रोफेसर साहब से एक प्रश्न किया कि अगर कच्छ भुज में मंदिर कोई उपलब्ध नहीं है तो एक गांव का व्यक्ति पूजा कैसे करे? इसी का तो हम कह रहे हैं, गांव का व्यक्ति अपने घर में एक मूर्ति लेके आए, एक घंटी लगाए, उस घंटी से घंटी से बैक्टीरिया भी मरेगा और वो अपनी सा, साधना उपासना भी कर पाएगा। दूसरी बात, आपने उदाहरण दिया मूर्ति तोड़ने का कि निश्चित रूप से जो व्यक्ति मूर्ति में ईश्वर मानते हैं, मूर्ति को ईश्वर मानते हैं, तो जब मुगल आए या साधारण कोई व्यक्ति भी है वो मूर्ति को तोड़ देता तो परमात्मा अपनी रक्षा क्यों नहीं करता? ये तो आप वही बात कह रहे हैं कि जिस प्रकार से किसान है, किसान की फसल होती है अच्छी तो किसान ईश्वर को धन्यवाद करता है, फसल नहीं होती ईश्वर को गाली दे देता है। तो आपका ईश्वर जो मूर्ति में नहीं बैठा, जहाँ भी रहता है या कण कण में जहाँ भी आप मानते हो, उसका हानि क्यों नहीं करता है? क्योंकि ईश्वर हमारे कल्याण के लिए है, ईश्वर हमारी हानि के लिए नहीं है। और ईश्वर ने जीवों को स्वतंत्र बनाया है। अगर कोई व्यक्ति मूर्ति के सामने श्रद्धा से, भाव से ईश्वर के सा, आ, सामने कुछ अनुग्रह कुछ करता है, कुछ उससे प्रार्थना करता है, ईश्वर उसको पूरा करता है। लेकिन वही व्यक्ति जब ईश्वर की मूर्ति पे थूकता है या ईश्वर की मूर्ति को तोड़ता है, ईश्वर उससे प्रभावित नहीं होता, वो अप्रभावित है, वो राग और द्वेष से परे है। तो आपका ये कहना कि अगर ईश्वर मूर्ति में होता तो मूर्ति टूटती ना, ये तो बिल्कुल सही बात नहीं है। जो व्यक्ति जिसके हृदय में ईश्वर बैठा रहता है, आपका कथन के अनुसार मूर्ति तो बेकार चीज़ है। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि निश्चित रूप से, जैसे मैंने पहले भी कहा है कि अगर आपके हृदय में भी ईश्वर बैठा रहता है और आप कितने भी ध्यान भजन करते हैं, तब भी अगर आप पुरुषार्थ ना करें, तब भी वो ईश्वर, अगर आप मानते हो मेरे हृदय में बैठा है और आप पुरुषार्थहीन है, वो ईश्वर आपकी मदद नहीं करता। इसी प्रकार से मूर्ति तोड़ें या ना तोड़ें, उससे ईश्वर अप्रभावित है, वो सिर्फ कल्याण करता
जो आपने अभी कहा कि मूर्ति कोई प्रतिरोध नहीं करती, मूर्ति में परमात्मा की सत्ता है, मूर्ति परमात्मा नहीं है, क्योंकि मूर्ति को उसको एक चेतन प्राणी ने बनाया है। जीव परमात्मा की रचना करने लगे, ये कभी भी संभव नहीं है। मूर्ति मूर्ति ही है, मूर्ति में हम परमात्मा की भावना करते हैं। तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि हम बालू में मोती की भावना करेंगे तो बालू क्या मोती के समान दिखने लगेगा?
बिल्कुल नहीं दिखेगा।
तो फिर मूर्ति परमात्मा कैसे हो सकती है?
सुन लीजिए,
और मूर्ति में परमात्मा के गुण, मूर्ति सृष्टि कर्तृत्व का गुण कैसे ला सकती है?
वो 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 इसलिए नहीं दिख वो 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 इसलिए नहीं दिखेगा क्योंकि बालू एक जड़ पदार्थ है, मोती भी एक जड़ पदार्थ है।
सबकी रक्षा का गुण कैसे ला सकती है? सबको मूर्ति मुक्ति देने का गुण कैसे ला सकती है?
ईश्वर को तो हम चेतन मानते हैं और वो चेतन है, वो कुछ भी कर सकता है, वो चेतन कुछ भी कर सकता है। ये उदाहरण आपका दो जड़ पदार्थों को आप परमात्मा के साथ कंपेयर ना करें।
यदि आप आज से हज़ार वर्ष पहले उस काल में होते जब महमूद गजनवी गोरी के तैमूर लंग के आक्रमण हो रहे थे और उस समय आपने ये दृश्य देखा होता कि लाखों लोगों को किस तरह गाजर मूली की तरह काटा जा रहा है। तो उस समय आप स्वयं मूर्ति के इस मूर्ति पूजा की इस विकृति के खिलाफ हो जाते आज कि हमने उस मूक पीड़ा का अनुभव नहीं किया है जब तलवार की धार के नीचे बेसहा असहाय असहाय लाखों लोग काटे जा रहे हों, खून की नदी बह रही हो। यदि ये समाज शिक्षा व्यवस्था को बनाए रखता, जो मंदिरों में धनराशि अरबों खरबों की पड़ी हुई थी और जिसको लूट लूट कर हज़ारों ऊँटों पर ले जाते रहे, कुतुबुद्दीन ऐबक ने जब कन्नौज के मंदिर को तोड़, कन्नौज में एक हज़ार मंदिरों को तोड़ाया और इतना धन ले गया कि चार सौ ऊँटों पर लादा गया था और सब कुछ गजनवी ले गया। महमूद गजनवी ने, अभी मैंने आपको बोला था, सोम अकेले सोमनाथ के मंदिर से तीन हज़ार ऊँटों पर लाद कर धन संपदा ले गया। मोहम्मद बिन कासिम ने जो नगरकोट के मंदिर को तोड़ा था, नगरकोट में उसको इतना मिला था, बारह हज़ार सात सौ मन सोना ले गया था। आप सोचिए, इतना धन से गांव-गांव में गुरुकुल खोल सकते थे, हर जनपद में विश्वविद्यालय बन सकता था। जिस देश का हर व्यक्ति पढ़ा लिखा होता वो देश कभी भी गुलाम नहीं हो सकता। हज़ार वर्षों से जो देश जो गुलाम रहा है, कहीं नहीं उसके जड़ में ये जड़ पूजा है। यदि शिक्षा दी जाती कहीं ना कहीं तो कभी भी इस देश में गुलामी की ये स्थिति ही नहीं आती।
मरने मारने वाली, जिसको मैं पहले स्पष्ट कर चुका हूँ कि ईश्वर अप्रभावित है। अगर मूर्ति ना भी होती तब भी लोग मरते ही हैं, उससे कोई ईश्वर के ऊपर प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि ईश्वर ने कर्मफल व्यवस्था बनाई है। एक कर्मफल व्यवस्था में परिणाम होता है और एक कर्म का फल होता है, वो सब चलता रहता है, उसे मूर्ति का कोई लेना देना नहीं है।
जो व्यक्ति अपने हृदय में परमात्मा के अस्तित्व का भान करता है वो कभी असहाय नहीं होता, वो आत्मबल से रहित नहीं हो पाता। मैं एक घटनाक्रम बताना चाहता हूँ। एक तरफ़ मर्यादा पुरुषोत्तम राम की सारी सेना है, शत्रुघ्न उनकी रक्षा में जाते हैं, अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा छोड़ा जाता है। लव कुश नाम के उन्हीं के पुत्रों के आगे भरत भी मूर्छित होकर गिर जाते हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम राम भी गिर जाते हैं, हनुमान भी मूर्छित हो जाते हैं। दो बालक पूरी राम की सेना को बेहोश कर देते हैं। ये कैसे संभव हुआ? उस गुरुकुल प्राणी की शिक्षा के कारण हुआ। जिस तरह यदि हम इतिहास पर नजर डालें, पृथ्वीराज की हार हो, जयचंद की हार हो, या जो भी, या दाहिर सेन की हार हो, सब में नीतिगत बोध के कारण न होने के कारण ही हार हुई है। यदि सभी शिक्षित होते, सभी एक परमात्मा पर भक्ति रहते, तो कभी भी बर्बर आक्रमणकारियों के द्वारा पददलित नहीं होते। और ये देश कभी भी आज जो हमने आज Hindu समाज का जो रूप देख रहे हैं, आज वो नहीं होता। कभी हम उन्नत दशा में होते। कभी उस पीड़ा का आपने अनुभव किया है जो मुगल काल में के हज़ार वर्षों में हमें देखना पड़ा है?
कोई सिद्धांत बौद्धिक आधार पर सार्वभौमिक नहीं कहा जा सकता। दुनिया भर के आईआईटीज बन गई हैं, आईआईएम बन गए हैं, उसमें सभी एक स्तर के ही विद्यार्थी निकलते हों, ये संभावना से परे है। ऐसा कोई सिद्धांत बन ही नहीं सकता कि सबकी काबिलियत, योग्यता एक होगी। इसलिए दो लड़के अगर गुरुकुल में पढ़े थे इसलिए वो कर सके, शायद वो कर न पाते अगर वो राम के ही लड़के न होते और वाल्मीकि ने उनको न प्रशिक्षण दिया हो। खैर, ये एक अलग बात हो गई। जब कोई कार्य प्रारंभ होता है, चाहे वो गलत हो चाहे सही हो, बड़ी निष्ठा के साथ और सर्वोच्च क्षमता और कुशलता के साथ उसे किया जाता है। धीरे धीरे उसमें अवगति होने लगती है, अवनति होने लगती है। यही शिक्षा के साथ भी हुआ। आज जो स्थिति है वो ये है कि शिक्षा के भवन बनाने की होड़ ज्यादा है, परंतु वहां पर शिक्षण शिक्षा देने वाले अध्यापकों के 40 से 70 प्रतिशत तक के पद रिक्त हैं। जो आवश्यक वस्तुएं पठन पाठन के लिए आवश्यक हैं, यदि हिसाब किताब लग गया, आशा है समझ गए होंगे, तो खरीद लिए जाते हैं, वरना सत्र खत्म हो जाता है, खरीद नहीं जाते। हम यूनिवर्सिटीज खड़ी करते जा रहे हैं, आईआईएम्स बनाते जा रहे हैं, बड़े भा, भारी भरकम औषधालय बनाते जा रहे हैं जहां शिक्षण भी होगा, दवाई भी होगी, प्राथमिक विद्यालय खोले जा रहे हैं। लेकिन जो विद्यालय हैं उनकी दशा में सुधार नहीं हो रहा है। ये एक व्यवस्था का प्रश्न है, कौन कर रहा है का मतलब नहीं। अगर मंदिरों में कोई विकृति आई है तो इसी प्रकार से आई है जैसे शिक्षण विद्यालयों में, शिक्षा विद्यालयों में आ रही है। उसमें व्यवस्था का दोष है, मंदिर का और मूर्ति का दोष कहां पड़ गया?
हाँ, देखिए, मैंने भौतिक शिक्षा देने वाले विश्वविद्यालयों की बात नहीं की है। भौतिक शिक्षा देने वाले विश्वविद्यालयों की शिक्षा का काम सरकार का है, धार्मिक मंदिरों का नहीं। मेरे कहने का आशय यह है कि मंदिरों में जो अर्थ संचय होता है चढ़ावे के नाम पर, यदि वो धार्मिक शिक्षा में समाप्त खर्च किया जाए, अपने असहाय निर्बल लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएँ दी जाए तो वो भी तो ये करें, अनुभव करें कि हम भी इस देश के अंग हैं, हम भी मानवता के सहचर हैं, हम, हमें भी मनुष्य कहलाने का अधिकार है। मैंने वनों में उन आदिवासियों की पीड़ा का अनुभव किया है जो नंगे पांव घूमते हैं, वनों में कुछ मिल जाए तो बेच बाच करके लाते हैं, बेचारे खाते हैं। उनको ये भी पता नहीं है कि मनुष्य जीवन हमें क्यों मिला है। यदि ऐसे असहाय लोगों की शिक्षा पर खर्च किया जाए और देखा जाए तो मूर्ति पूजा के समर्थन में जितने बड़े बड़े महंत, गादीपति, मंडलेश्वर, शंकराचार्य आज खड़े हैं, कभी उन गरीबों की मुख पीड़ा का सहाय का अनुभव नहीं कर सकते। केरल के कुछ गांव ऐसे हैं जहां बच्चे को आठवीं क्लास पढ़ने से पहले Veda के अधिकतर अंश कंठस्थ करा दिए जाते हैं और बाद में वो व्यक्ति अपने लौकिक जीवन की पढ़ाई करता रहता है। मेरा कहना तो ये है कि जो मंदिरों में चढ़ावा चढ़ता है वो परमात्मा के नाम पर चढ़ता है। भारत सरकार को उसको लेने का अधिकार नहीं था। हाँ, मंदिरों के जो संयोग हैं, यदि उसको शिक्षा में खर्च कर देते, असहायों की, दलितों की, आदिवासियों की, जिसको हम आदिवासी कहते हैं, ये तो आदिवासी शब्द ही नहीं होना चाहिए। इस देश में कोई आदिवासी नहीं था, ये तो अंग्रेजों ने आदिवासी शब्द कह दिया ताकि यहाँ के दलित और सवर्ण को लड़ाया जा सके। जिसको आदिवासी और दलित कहा जा रहा है वो हमारे बंधु हैं, सगे सहोदर बंधु हैं, क्योंकि सृष्टि के प्रारंभ में जो भी संकल्पिक सृष्टि पैदा हुई उसमें न कोई दलित था न कोई आदिवासी था। और यदि ये जिस दिन ये शिक्षा बढ़नी शुरू हो जाएगी, मैं तो ये कहता हूँ कि मंदिरों को यदि मंदिर बन गए हैं तो उनको तोड़ा ना जाए या कुछ अपमान की दृष्टि से न देखा जाए। हाँ, उसमें जो विकृतियां हैं उसका संशोधन अवश्य किया जाए। यानी जो चढ़ावा चढ़ रहा है वो सारा धन शिक्षा में खर्च किया जाए, धार्मिक शिक्षा में, धर्म ग्रंथों की पढ़ाई में खर्च हो, असहाय जो लोग हों उनको स्वास्थ्य सुविधाएं दी जाए, उनको मानव कहलाने के योग्य रखा जाए, ताकि इस देश में कोई ये ना समझे कि हम पशु हैं या पशु जीवन व्यतीत कर रहे हैं।
अब
यदि आप बुद्धि की निरर्थकता की बात करेंगे तो मैं यही कहूँगा, यदि आपने भी बुद्धि का प्रयोग नहीं किया होता तो आप भी प्रधान सचिव पद तक नहीं पहुंचे होते। इसलिए हर व्यक्ति को अधिकार है कि वह शिक्षित बने, परमात्मा को जाने, राष्ट्र के प्रति, समाज के प्रति अपने कर्तव्य को पूरा करें। यदि ये मंदिर को चलाने वाले बड़े बड़े गादीपति, महंत, मंडलेश्वर ज्ञान को नहीं बढ़ने देते हैं तो कहीं ना कहीं ये दोष के भागी हैं। और जहां तक मैं समझता हूँ, मूर्ति पूजा के बढ़ाने से जो गादीपति बन जाता है, बड़े पद पर बैठ जाता है, उसको बिना परिश्रम के वो सारे ऐश्वर्य प्राप्त होते हैं जो किसी राजा महाराजा को प्राप्त होते हैं। इसलिए कभी भी ये लोग मूर्ति पूजा का समर्थन बंद नहीं करेंगे और यही चाहते रहेंगे कि आम व्यक्ति मूर्ति पूजा करता रहे, ज्ञान न लेने पाए, ताकि हम ऐश्वर्य का भोग करते रहें। और जब तक जब सन्यासी ही पचास लाख साठ लाख की गाड़ियों में यात्रा करेगा यदि संन्यासी ही राजाओं जैसे ऐश्वर्य का भोग करेगा तो समाज को क्या, किस ज्ञान की, किस भक्ति की, किस वैराग्य की शिक्षा देगा? इसलिए सन्यासियों को प्रतिभर्ष करने वाली ये मूर्ति पूजा है, मैं इसका हमेशा विरोध करूँगा।
समझिए आप धन के चढ़ावे की बात करिए मंदिरों में, काफी ऐसे धन चढ़ावा होता है जिसका कुछ काम हुआ हो उधर, उसने संकल्प कुछ किया उस है, काफी लोग हैं जिसका काम हुआ और जाके ज्यादा चढ़ाता है।
यही तो लोभ चढ़ाया जाता है कि जो तिरुपति के मंदिर में चढ़ाया जाए, चढ़ाएगा दूना हो जाएगा। कहावत कही जाती है, वो पूरी कथा याद नहीं है कि भगवान का को, भगवान कृष्ण का रुक्मिणी के साथ विवाह हुआ था तो पूरा दहेज की कमी को पूरा करने के लिए प्रक्रिया अपनाई गई। और Hindu इतना लोभी हो गया है कि वहाँ तिरुपति मंदिर में चढ़ाएगा कि हम एक किलो सोना चढ़ाएँ तो दो किलो मिल जाए। ये तो स्वार्थ की भावना है, एक इसको कोई भक्ति थोड़े कहते।
ना, हम साईं बाबा के मंदिर में भी है, कोई ऐसा चढ़ाता है उसका काम होने के बाद चढ़ाता है, ऐसा नहीं कि पहले से चढ़ाता मेरा डबल हो जाए, नहीं, कोई उसने संकल्प किया, उसका काम हुआ है और वो चढ़ाया है, ये भी है।
यही ये बात वैसे ही है जैसे निर्मल बाबा कहते हैं कि पक,
या ये ना नहीं बोल सकते, निर्मल बाबा की बात नहीं, ये सच बात है, मैंने आंखों से देखा, सुना वाली बात है, ये ऐसी बात नहीं है।
निर्मल बाबा पकौड़े खिलाकर किसी को करोड़पति बना देते हैं तो साईं बाबा भी ऐसे ही कर देते हैं।
नहीं हम ये कंपेयर नहीं, वो कंपेयर नहीं हो सकता, ये आप कंपेयर नहीं कर सकते, ये इनकम्पेरेबल, बिल्कुल कंपेयर नहीं कर सकते।
एक मैं एक चीज पूछना चाहता हूँ, जब साईं बाबा का जन्म नहीं हुआ था, साईं बाबा तो आज सौ दो सौ साल पहले नहीं थे, इस सृष्टि को कौन चला रहा था? एक मिनट मिनट सुनिए, साईं शब्द अरबी का होता है, आप साईं के नाम पर गायत्री मंत्र कैसे बना सकते हैं? आप साईं गायत्री बन गया, उनके सोने के मंदिर बन गए, सोने की खड़ाऊ, सोने के सिंहासन, जीवन भर बेचारे एक फकीर का जीवन व्यतीत करते रहे, भिक्षा मांग कर खाते रहे, उनके लिए सोने की खड़ाऊ और सोने के कलश वाले मंदिर की क्या हो सकता है? क्या आडंबर नहीं है?
स्वामी जी मैं
जिस देश में लाखों लोग भूखे मरते हो उसमें मंदिरों पर सोने के कलश चढ़ाने के क्या औचित्य है?
मैं आडंबर और विकृतियों के बारे में नहीं बोलता, जो हुआ बात बराबर है, नहीं हो रहा है, मैं उसके बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, लेकिन क्या वो जो स्थान जो बनाया है, मूर्ति बनाया, वहां में किसी ना किसी का कुछ काम भी हुआ है तभी वो चढ़ावा किया है।
तो अभी भी हो रहा है ना। आप अपने अवचेतन मन की शक्ति का प्रयोग कीजिए, शुद्ध हृदय से परमात्मा से कहिए कि हे परमात्मा ये काम हो जाए, अवश्य हो जाएगा। भावना का खेल है, यदि सबका हो सकता है।
सबका हो जाएगा, हर काम कर्मों के विरुद्ध भी हो जाएगा,
मैं ये पूछना चाहता हूं, यदि कोई भी मूर्ति मनुष्य को मनवांछित फल दे सकती है तो वो अपने भक्तों से क्यों चाहना करती है कि यहाँ दान दे, वहां दान पेटी क्यों रखी जाती है?
हमने कर्मों के विरुद्ध भी हो सकता है अपना काम।
तो मूर्ति क्या कर्मों के विरुद्ध फल दे सकती है?
ये बुद्धि कहाँ, किसकी बुद्धि?
आप मूर्ति,
मूर्ति दे हो सकता है, देते हो कभी, क्या मालूम <laughs> ना भी हो, हो सकता है वो कर्म के साथ मैच होता तो मिला बात है तो अच्छा
यदि मूर्ति मोक्ष दाता है, मूर्ति ज्ञान देता है, बेचारी मूर्ति पुजारी के खोले बिना कैमरे के, कमरे के अंदर कैद खाने में कैद रहती है, जो कैद खाने से बाहर नहीं निकल सकती वो मनुष्य को क्या मुक्ति दे सकेगी?
बाकी है। आपने बोला गजनी की जो बात हुई थी, जो हजारों लोगों को मार डाला, जो मूर्ति पूजा कर रहे थे, पुजारी लोग अज्ञान में थे, उसके वजह से हुआ। ऐसा कोई तो उस टाइम में व्यक्ति होंगे जो मन मंदिर में परमात्मा को रखते हुए ध्यान करने वाला भी कोई उस टाइम हुआ होगा, तो वो क्यों नहीं रोका उसको?
उस समय आडंबर इतना फैला हुआ था कि जगह
कोई ना कोई तो फिर भी होगा जो परमात्मा को मन में बिठा के ध्यान करने वाला होगा उस टाइम पे भी। ऐसा तो नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है।
केवल ध्यान करने मात्र से सब कुछ नहीं हो सकता। ध्यान करने से आत्मबल बढ़ेगा। आत्मबल बढ़ने से, आत्मबल बढ़ने से हाँ जो महान योगी होगा उसके लिए महमूद गजनवी को रोकने के लिए जितने आत्मबल की आवश्यकता थी, यदि उतना कोई चाणक्य, एक चाणक्य अपने बौद्धिक बल से सिकंदर को निकाल सकता है, कोई क्या मूर्ति सिकंदर को भारत से निकाल सकती थी?
तो वो रोक नहीं सकता।
जिस समय महमूद गजनवी ने आक्रमण किया, चाणक्य जैसा कोई विद्वान होता तो महमूद गजनवी को भारत की सीमा में प्रवेश करने नहीं देता।
ने भी आक्षेप लगाया प्रोफेसर साहब के ऊपर कि बेचारा पुजारी एक मूर्ति जो कमरे में बंद है, जब पुजारी आता है तभी उस मूर्ति को खोलता है। इस बात को तो हम पहले स्पष्ट कर ही चुके हैं, क्योंकि उसको भूख नहीं लगती है। हम भी मानते हैं। जब वो तो इतना प्रेम का भूखा है, जब आप खोलेंगे वो खुल जाएगा, नहीं खोलेगा नहीं खुलेगा, लेकिन वो आपके भाव जरूर ग्रहण करता है। वो मूर्ति के अंदर इस प्रकार से है कि वो अप्रभावित है, उसको बंद करने से जो आप उसके ऊपर बंधन लगाते हैं।
अथर्ववेद में एक सूक्त है प्राण सूक्त, उसमें कहा गया कि प्राणाय नमो ईश्वर सर्वमिदं बसे, सारे ब्रह्मांड को जो जीवन देने वाला है उसको प्राण कहते हैं। उड़ीसा में कितने लोग भूख से तड़प कर मर जाते हैं और उसी उड़ीसा में जगन्नाथ भगवान जो लकड़ी के बने हुए हैं, छप्पन भोग खाते हैं, उनको दया क्यों नहीं आती कि अपने प्राणियों की मैं रक्षा कर लूं? तो इसका तात्पर्य यह है कि लकड़ी के भगवान तो छप्पन भोग खाएं और चेतन परमात्मा जिस प्राणी के अंदर बैठा होता है, साक्षात नारायण जिस प्राणी के अंदर बैठा हुआ, वो तन का त्याग करने के लिए इस, इसलिए विवश है क्योंकि उड़ीसा में पैदा हुआ है।
तो आपके ठीक है, अगर जगन्नाथ में बैठे हुए उस लकड़ी की मूर्ति के भगवान को लोगों पे दया नहीं आती, तो जिस ईश्वर की आप बातें कर रहे हैं तो उसको दया क्यों नहीं आती? वो ईश्वर कहाँ बैठा है आपका?
वही तो ईश्वर मेरे जैसे साधारण व्यक्तियों के अंदर भी शक्ति दे रहा है कि इस अन्याय से लड़ो और सबके अंदर ज्ञान का प्रकाश करो कि एक परमात्मा की भक्ति करें। जिस दिन यही वह देश है जिसमें अकाल पड़ा था, चाणक्य ने कहा था कि चंद्रगुप्त, यदि तुम्हारी प्रजा में एक भी व्यक्ति भूखा है तो तुम्हें भी भूखा रहना पड़ेगा। और चाणक्य और चंद्रगुप्त अपने आचार्य का आदेश मानकर भूख कई दिनों तक भूखा रहा। लेकिन इसी देश में लोग मरते रहते हैं, किसी भी महंत का हृदय नहीं पसीजता है। इस देश में लाखों लोग मरते हैं, तलवारों के द्वारा मौत के घाट उतारे गए, किसी भी महंत का हृदय नहीं पसीजा कि हम समाज में कुछ ज्ञान का प्रकाश करें। यह मूर्ति है जिसने इस Hindu समाज को पुरुषत्व से रहित कर दिया है।
बड़ी कहना चाहूँगा, भूख आपको आज लगी है और भोजन आपको चार दिन बाद दिए जाए, वो कमाल का ईश्वर है आपका। घटना घट गई सौ साल पहले और उस ईश्वर ने आज आपको प्रेरित किया है, वो ईश्वर तो न्यायकारी है नहीं, क्योंकि एक हम बात सुनते ही हैं कि न्याय अगर समय पर ना हो वो अन्याय ही है। ठीक है, तो आप हमारे मूर्ति की पे ऐसे आक्षेप ना करें जिस, जिसका ईश्वर आपका ईश्वर भी खुद उसको जस्टिफाई नहीं कर सकता।
<laughs> मेरा जो ईश्वर है वो सबके लिए समान है, लेकिन मूर्ति का ईश्वर सबके लिए समान नहीं है। क्योंकि यदि आपकी मूर्ति का ईश्वर सबके लिए समान, तब मैं मानूँगा जब बद्रीनाथ मंदिर में, रामेश्वरम मंदिर में शूद्रों को भी पुजारी बना दिया जाए। क्या आपका ये रूढ़िवादी समाज इसके लिए तैयार है? क्योंकि आपकी मूर्ति आपकी मूर्ति सोचती है केवल राजे रजवाड़े अमीर लोग आए, उच्च वर्ण के लोग आए। मूर्ति जो गूँगी है, बहरी है, वो बोल नहीं सकती, देख नहीं सकती। एक बात बताइए, जगन्नाथ मंदिर के पुजारी रात को शराब पीते हैं, मछली खाते हैं, तो जो पंडे पुजारी स्वयं इन दुर्व्यसनों से दूर नहीं हो सकते, जो दिन रात उनकी पूजा करते हैं, तो मूर्ति समाज का क्या कल्याण करेगी? हृदय में स्थित परमात्मा को जो नहीं ध्यान करता, बाहर भटकता फिरता है, उसके लिए क्या कहा जाए? वो तो एक नादानी है। जो Veda शास्त्र की मर्यादा के पूर्णतः विपरीत है, उसका आचरण तो न मैं करता हूँ, न किसी सभ्य व्यक्ति को, शिक्षित व्यक्ति को करना चाहिए।
स्वामी जी, मेरे मन में एक शंका है, जरा समाधान कीजिए। हाँ बोलते परमात्मा शक्ति रूप में सब सर्वव्यापक है, कण कण में भी है,
सत्ता से है।
सत्ता से है, तो मूर्ति में क्यों नहीं आ सकता?
हम्म। मूर्ति में उसकी सत्ता है, लेकिन मूर्ति परमात्मा नहीं है। आपके अंदर आपके अंदर
स, हाँ, तो परमात्मा खुद इधर है ही नहीं है, हम सत्ता स्वरूप को ही मानते हैं। दिल में भी परमात्मा पूरा बैठता है कि सत्ता बैठते हैं?
जब सत्ता ऐसा है, यदि परमात्मा तो एक रस है, Veda कहता है आदित प्रत्यक्ष रेतनो रेतसो ज्योति पसंती वो आश्रम परो यदित्य दिव, जो देवलोक से परे, प्रकृति से परे पर ब्रह्म का स्वरूप। इस जड़ जगत में उसकी सत्ता कण कण में व्यापक हुई है, क्योंकि
तो सत्ता सर्वव्यापक है, तो हर जड़ पदार्थ में भी है, तो मूर्ति में भी आ सकता है।
यदि मूर्ति में भी है, जड़ मूर्ति में आपको परमात्मा दिखता है, मैं वही बात कह रहा हूँ, जड़ मूर्ति में आपको परमात्मा दिखता है तो चेतन मूर्ति में परमात्मा क्यों नहीं दिखता?
तो उसको अब
मैं तो देखता हूँ कि हर चेतन प्राणी के अंदर उसी की छवि है, और चेतन प्राणी के अंदर जो एक परमात्मा की छवि को देखेगा वो कभी किसी से घृणा नहीं करेगा। जैसा कि ये छूत छात मानने वाले, ये रामानंदी वैष्णव कितना छूत मानते हैं कि इनका भोजन छू दो, इनके बिस्तर पर बैठ जाओ तो लड़ने मरने को तैयार होते हैं। जिस राम ने सबरी के बेर खाए, उसी राम को मानने वाले वैष्णव आप वो अपने पास नहीं बैठने देते, चेतन से घृणा करते हैं और पत्थर के शालिग्राम को भोग लगाते हैं। क्या यही अध्यात्म है?
ठीक है, एक बोलते हैं परमात्मा मेरे मन में बैठा है, वो मेरे कहा, और बाहर भी उसको मूर्ति में बैठा है, उसको ही मैं पूजा करूँ, क्या बांधा है,
नहीं, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि शालिग्राम को भोग लगाने वाले शिवलिंग का प्रसाद क्यों नहीं खाते?
ये मुझे नहीं मालूम, उसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है।
तो क्या शाली शिवलिंग को आप मानेंगे कि परमात्मा है या शालिग्राम परमात्मा है?
ना वो परमात्मा तो लोग शिव को शिव ही मानते हैं ना, परमात्मा कौन मानता है?
नदी में बह, नदी में बहता हुआ पत्थर आपका परमात्मा हो गया और इतने प्राणी असहाय भटक रहे हैं, आप उनको ज्ञान नहीं दे सकते, भक्ति का मार्ग नहीं बता सकते, उनमें परमात्मा नजर नहीं आता।
तो उतनी शक्ति स्वरूप में तो आप मान सकते हो, किसी में भी आ सकते हैं, को, कोशिश करो तो हम आस्था रखे उसके अंदर, उसका हो सकता है वास हो जाए।
कण कण में व्याप है शक्ति स्वरूप, शक्तिमान स्वरूप में, शक्ति रूप में, तो क्यों नहीं अपने मूर्ति जो पूजा करते उसमें हम ध्यान रखें तो हो सकता है।
ये क्या आप मैं वही तो बात कह रहा हूँ कि
क्योंकि मैं परमात्मा को दिखता नहीं हूँ, मन में रखा तो मुझे दिखाई नहीं पड़ रहा है। ये एटलीस्ट मैं संकल्प करके देखता हूँ उसके अंदर है, एक दिखता है, वो वस्तु दिख रहा है, उसके ऊपर मेरा कॉन्सेंट्रेशन हो सकता है। यहाँ मैं दिखता नहीं, कैसे कॉन्सेंट्रेशन करूँ? होते हुए भी
आपको मूर्ति के अंदर परमात्मा दिखता है, अपने अंदर नहीं दिखता।
नहीं दिखता, मैं कैसे दिखूँ? मेरे को तो नहीं दिखा अभी तक।
तो मूर्ति में क्या प्रमाण है कि परमात्मा है?
एटलीस्ट एक वस्तु है, मेरे को लगता है वो खन में तो इसके अंदर होगा, मैं ध्यान कर सकूँ, पूजा कर सकूँ उसके ऊपर।
जो शालिग्राम एक हथौड़े के चोट से टूट सकता है तो सूर्य की रक्षा कौन कर रहा है? सृष्टि को कौन चला रहा है?
तो हम भी तो एक तो टूट जाएगा, हमको भी एक हथौड़ा मारा तो हम भी टूट जाएगा, अपना परमात्मा कहाँ जाएगा फिर?
हुँ? शरीर टूट सकता है, अंदर की चेतना थोड़े टूट सकती है। नयनम छिंदंती शास्त्राणि।
तो तो उस पत्थर का भी परमात्मा नहीं टूटेगा, और पत्थर टूटेगा, उसके अंदर का परमात्मा नहीं टूटेगा।
परमात्मा के गुण शालिग्राम में नहीं है, शिवलिंग में नहीं है, किसी जड़ मूर्ति में नहीं है। परमात्मा अनादि अनंतम महता ध्रुवम परमयत है।
आपने प्रोफेसर साहब के को जो प्रत्युत्तर दिया है उसमें आपने एक बात कही कि जो मंदिर में रहने वाले पुजारी हैं, अगर मूर्ति में ईश्वर होता या मूर्ति ईश्वर होती तो निश्चित रूप से सब पुजारियों के हृदय निर्मल होते। इसके बारे में तो मैं यही कहना चाहूँगा कि निश्चित रूप से जो भी पुजारी ऐसे हैं समाज में, उनको ईश्वर उस मूर्ति के प्रति वो प्रेम भाव नहीं है। अगर मूर्ति के प्रति प्रेम भाव होता तो निश्चित रूप से, जैसे मैंने पहले भी कहा है, वो नामदेव, चैतन्य महाप्रभु या मीरा जैसे होते।
जहाँ ज्ञान के लिए कोई स्थान नहीं, भक्ति के लिए, वैराग्य के लिए कोई स्थान नहीं। मैं बचपन में संन्यास जीवन में, जब मेरी उम्र अठारह वर्ष की थी, मैं बैजनाथ धाम में कुछ दिन ठहरा था। वहाँ जाते समय एक ऐसी भी ऐसी भी स्थिति आई जब मुझे पता चला कि उस बैजनाथ धाम में एक बहुत, बहुत बड़ा सरोवर था। मैं सवेरे सवेरे दर्शन कर लिए देखने के लिए गया कि क्या है। मैंने प्रणाम नहीं किया, पंडे को बहुत बुरा लगा। उसने कहा कि तुम जाकर के स्नान करके आओ। बाद में मैंने पता किया कि उसमें एक बहुत बड़ी मछली निकली थी जिसका वज़न पचास किलो से ज़्यादा था और उस मछली के सारा मांस मंदिर के पंडे ही खा गए, बाहर के किसी व्यक्ति को कुछ नहीं मिलेगा। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि उस वातावरण में पलने वाला व्यक्ति क्या सोचेगा कि वेदांत के सूत्रों में क्या लिखा है, Veda के मंत्रों में क्या लिखा है, उपनिषद क्या कहते हैं? उस बेचारे के पास तो समय ही नहीं, सवेरे से लेकर रात तक चढ़ावा चढ़ रहा है, अच्छे अच्छे व्यंजन खाए जा रहे हैं, नाच कूद हो रहा है। ऐसे में यह सोचना कि यहाँ अध्यात्म का कोई व्यक्तित्व महान पैदा, महान व्यक्तित्व पैदा होगा कभी भी नहीं हो सकता। इसलिए हम जो मंदिर बन गए हैं उसमें परिष्कार की आवश्यकता है, उसके चढ़ावे की जो धनराशि है उसका सही सदुपयोग किया जाए और गुरुकुल परंपरा को जन्म दिया जाए, जगह जगह गुरुकुल खोले जाए जिसमें जाति व्यवस्था के लिए कोई स्थान न हो, मानव मात्र कोई भी हो उसमें आकर सत्य शास्त्रों की शिक्षा ले, जीवन के सार तत्व को समझे, तब तो चढ़ावे की राशि का सही उपयोग हो सकता है। हाँ, मैं ये कहूँगा महापुरुषों की मूर्ति होनी चाहिए, सम्मान होना चाहिए। परमात्मा मानकर उसको खिलाना पिलाना, सोने चांदी के छत्र चमन चढ़ाना, सिंहासन चढ़ाना, ये बिल्कुल धर्म के विपरीत है। साईं बाबा के मंदिर में कलश चढ़ाना, चाहे तिरुपति मंदिर में सोना चढ़ाना, इसकी कोई उपयोगिता नहीं है। ये स्वार्थ की भावना से सब लोग चढ़ा रहे हैं कि हमें और ज्यादा मिल जाए, ये एक व्यापार है। उस धनराशि को उन्हें चाहिए कि वो मानवता के कल्याण में खर्च करें, क्योंकि विदुर ने कहा है कि जो ब्राह्मण कहलाने वाला तथाकथित ब्राह्मण स्वाध्याय नहीं करता और धनवान अपने धन को सामाजिक कार्य में नहीं लगाता, दोनों के गले में पत्थर बांधकर समुद्र में डुबो देना चाहिए। वैसे ही जो मंदिरों में धन राशि चढ़ाते हैं, उनका नैतिक उत्तरदायित्व है कि वो असहाय लोगों की शिक्षा के लिए, धार्मिक शिक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, उनके मानव कहलाने के स्थिति तक आने के लिए प्रयास करें, तो इनमें धन की सार्थकता है। मैं ये चाहूँगा कि पत्थरों के भगवानों को छप्पन भोग खिलाने की अपेक्षा दीन दुखियों को खिलाएं, असहायों को खिलाएं। मैंने वो दृश्य देखा है जब एक बार मैं नागालैंड में गया था, प्लेट रेलवे स्टेशन से बाहर पड़ा हुआ था, कितने गरीब लोग दिसंबर की रात में खुले आकाश के नीचे सोए पड़े थे। हमारे भगवान तो वातानुकूलित कमरों में सोते हैं, अच्छे अच्छे रेशम के रेशमी वस्त्रों से उनको उड़ाया जाता है, लेकिन उनकी बनाई हुई मूर्तियां, चेतन मूर्तियां भूख से तड़पें, पशुओं जैसे जीवन व्यतीत करें, ये मुझे स्वीकार नहीं है। इसलिए मानवता की सेवा करना सबसे बड़ी पूजा है। मानवता को चरम लक्ष्य तक पहुंचाना यही सबसे बड़ी पूजा है, जड़ मूर्तियों की पूजा की अपेक्षा।
हम जब एक दो मंदिर के दो मंदिरों के बारे में बात करना चाहता हूँ जहाँ मूर्तियाँ हैं। एक तो है गुजरात में है, सारंगपुर में हनुमान जी के हैं, दूसरा केरला में है, सुन लिए, और नहीं करा है, एक स्वयं खुद आया हुआ है, उसका स्वशक्ति है, यहाँ पे शक्ति डाला गया है, स्वामीनारायण के गुरु को ऐसे किया है, ये अभी भी है। दोनों में हजारों लोगों का दुख निवारण होता है।
तब तो बहुत अच्छी बात है।
तो उसमें कोई वांदा है?
स्वामी नारायण के महाराज यदि शक्ति डालकर परमात्मा पैदा कर सकते हैं।
परमात्मा नहीं पैदा किया, हनुमान जी का शक्ति रहा। परमात्मा, आप लोग बार बार परमात्मा मत लाइए। परमात्मा नहीं, परमात्मा का शक्ति नहीं है, उसके अलावा भी शक्तियां तो है।
हाँ, तो एक चीज बताइए, मूर्ति को बनाने वाले को स्वयं पता नहीं कि हनुमान जी कैसे हैं। हनुमान जी केरला के राजा पवन के पुत्र हैं और मूर्तिकार उनको एक बंदर की आकृति में बनाता है, इसलिए बेचारा मूर्तिकार ही नहीं जानता कि हनुमान जी कैसे थे। वो तो एक काल्पनिक मूर्ति है। और ये कहना कि मूर्ति में कोई शक्ति है, मैं नहीं मानता।
आप चलिए दिखा देता हूँ, हम नेक्स्ट टाइम जाएंगे गुजरात आएंगे।
मनुष्य अपने शुभ संकल्प से, हर व्यक्ति में चेतना है और जिसकी चेतना पवित्रता के धरातल की कसौटी पर खरा सिद्ध कर लेती है, वो अपने संकल्प मात्र से हर कामना को पूरी कर सकता है।
और केरला में जो है
एक मुक्त पुरुष, एक मुक्त जीव जो जो संकल्प करता है उसकी सारी इच्छा पूरी होती है। इस तरह रात्रि को सोते समय आप भी अवचेतन में अपनी बात डालिए, आप शुद्ध हृदय से ध्यान अवस्थित हो जाइए, संकल्प कीजिए कि हमारी इच्छा पूरी हो, अवश्य पूरी होगी। मूर्ति के आगे हाथ जोड़ने की क्या आवश्यकता है।
ये
Hindu समाज जब कब्र कब्रों पर सिर को पटकता है जड़ मूर्तियों के आगे हाथ जोड़ता है, चेतन मूर्तियों से कभी ज्ञान लेना नहीं चाहता, चेतन मूर्तियों की सानिध्यता में बैठकर परम तत्व का ज्ञान प्राप्त नहीं करना चाहता, इसी से तो भटक रहा है।
समझिए, हर आदमी परमात्मा के ध्यान में नहीं रह सकता, उनकी जरूरियातें बहुत सारे हैं, उनके दुख हैं, उसको निवारण क्या करेंगे? परमात्मा रखे तो निवारण तो होता ही नहीं है। तो कोई जगह जाता है जहाँ होता है उसका निवारण होता है। ये दोनों जगह पे जो वरघाट होते हैं, बोलते हैं भूत पिशाच के जो होते हैं अंदर, उसी का निवारण होता है और आपके आंखों से देख सकते हो आप।
मैं कहता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि जिसके
जो मैं, मैंने देखा वो आंखों से, मैं अविश्वास कैसे करूं उसको?
अच्छी बात है, मैं तो कहता हूँ कि जाने की ही आवश्यकता क्या है। अनपढ़ से अनपढ़ आदमी रात को सोते समय अपने मन को शांत कर ले, जिस इच्छा को पूरी करना चाहता है पांच बार दोहरा कर सो जाए, सवेरे उठ करके मन को शांत करके उस इच्छा को दोहराए, भले ही किसी इष्ट को मानता हो या ना हो, शुद्ध हृदय से ऐसा करता रहेगा, एक दिन उसके अवचेतन मन में वो बात बैठ जाएगी और उसकी इच्छा पूरी हो जाएगी।
अच्छा, जो उनकी वरघाट जो होता है भूत पिशाच के अंदर आ गया हो, क्या वो निकल जाएगा ऐसा करने से?
हाँ निश्चित, जिसका हृदय,
ऐसा ऐसा कि बहुत सारे बेचारे रो रो के प्रार्थना किया, कभी निकला नहीं।
मैं 18 साल से भी कम उम्र में श्मशान घाट में गंगा के किनारे बैठा हूँ, मेरे पास तो कोई भूत प्रेत आया नहीं।
वो आपको एक्सपीरियंस में बात अलग है स्वामी जी, बाकी जो सह रहा है उसका क्या, जो लोग सह रहे हैं उसके लिए उनके तकलीफ तो देखिए कभी।
अरे वो केवल परमात्मा के किसी नाम का उच्चारण कर ले शुद्ध हृदय से, मूर्ति कुछ नहीं कर सकती।
ये आप बोल रहे हैं लेकिन उसने परमात्मा परमात्मा बोला होगा सब, तो कुछ नहीं होता उससे।
ऐसे कहकर के भ्रमित किया जाता है मूर्ति पर चढ़ावा चढ़ाने के लिए।
स्वामी जी वो जाके मतलब ठीक हो रहा है, उसका क्या है, उसके एविडेंस है, पूरी तरह एविडेंस है उसके ऊपर, आप उसको पूरी तरह नकार नहीं सकते।
जो जो नारायण की चेतना हनुमान जी के अंदर थी, वही चेतना आपके अंदर भी है।
मैं ये नहीं बोला परमात्मा का ध्यान है, परमात्मा प्राप्त नहीं है उधर, लेकिन आदमी के दुख तो निवारण हो रहा है, लोग उसको मानेंगे कि नहीं, भले मूर्ति हो, लेकिन मेरा दुख निवारण तो मैं तो मानूंगा।
एक बात बताइए, तो यदि कोई ऋषि मुनि हो, तत्वदर्शी ज्ञानी हो, महापुरुष हो, तो क्या उसके पास जाने पर भूत प्रेत की निवृत्ति नहीं हो?
कहाँ है दिखाइए भी ऐसे ऋषि मुनि जो निवारण कर सके, किधर है दिखाइए, हम जाने को तैयार है, किधर है?
तो भूत प्रेत किधर है? आप उनको बुला के लाइए तो मेरे पास।
अब ग्रंथों में लिखा हुआ है भूत, प्रेत, राक्षस, यक्ष, गंधर्व, किन्नर। हमारे पास कोई ऐसा संयंत्र तो है नहीं जिससे हम नाप सकें। और ज्ञान की परिधि आपने, ज्ञान की परिधि इस वार्ता में इतनी ऊंची आ गई कि सबके वश का रोग रहा नहीं। अब बचा ये कि जिसकी इतनी योग्यता नहीं है, जिसके मस्तिष्क का इतना विकास नहीं हुआ, सिर्फ मान ले, तो झगड़े में पड़े बिना मान लेना ही हमारे लिए उचित रहा। और इस नाते से हमने मंदिर को भी एक ऐसा पूजा का स्थान माना जहां पर एक केंद्र बिंदु है, जहां से हम ऊर्जा ग्रहण करके सत्य के पथ पर चल सकें। दो तीन कमेंट्स के बाद में मैं अपनी बात पूर्णतया समाप्त करूँगा, वो ये है कि जैसा वार्ता में आया कि चेतन असहाय है, मैं इससे पूर्णतया व्यक्तिगत रूप से असहमत हूँ, क्योंकि चेतन न असहाय था, न है, न रहेगा। कदाचित चेतन असहाय सा लगता है जब वो अपने को शरीर मान लेता है। दूसरी बात, शिक्षा के स्थान पर आध्यात्मिक शिक्षा की कही गई। मैंने जानबूझकर आध्यात्मिक शिक्षा के संस्थानों को जितनी जानकारी व्यक्तिगत है वो मैंने उपयोग नहीं किया कि उनकी दशा हमारे शिक्षण संस्थानों से भी, अब कौन सा शब्द प्रयोग करें, बदतर है। तीसरी बात ये, यह कौन नहीं चाहता कि सत्य की और यथाशक्य परम सत्य की जानकारी हो, मिले, प्राप्त हो सके, वो जान सके और उसकी उपस्थिति का के आनंद की अनुभूति ले सके। लेकिन सब ना ऐसा कर सकते हैं, न सबके पास अवसर प्राप्त है। अब ज्ञान का पक्ष रखने वाले इसकी समाप्ति करेंगे। उसके पूर्व मैं उन श्रोताओं से जिनको संभव है कि उसके कतिपय प्रकरण, कतिपय कथन बहुत रुचिकर या प्रिय न लगे हों और किन्हीं किन्हीं को के कथनों में व्यक्तिगत अनुभव का उल्लेख न किया गया हो, तो मैं उनसे व्यक्तिगत रूप से क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि यह विवरण व्यक्तिगत नहीं था, यह जानकारी का आपके साथ सहयोग करना था, आपके साथ बांटना था, विचार करना था, करना क्या है, जाना किधर है, क्या चाहिए, ये निर्णय आप करें, क्योंकि परमात्मा ने जिसे आप जाने या न जाने आपको सब कुछ दे रखा है, जिनके आधार पर सही और गलत, सत और असत, क्या करें न क्या करें, इसका निर्णय ले सकता हूं। इस पर अब स्वामी जी अंतिम अपनी बात जो कहना चाहते हैं कहेंगे और उसके बाद में एक निष्पक्ष आकलन हमारे मॉडरेटर एंकर करेंगे। धन्यवाद।
मेरा केवल इतने ही कहना है कि यदि किसी भी बर्तन में जल रख दिया जाए तो कुछ दिनों के बाद वो दूषित हो जाता है। वही जल जब नदी के प्रवाह में चलता रहता है या कुएँ में रहता है तो दूषित नहीं होता। पेड़ पर चढ़ने के का अर्थ होता है एक दिन नीचे उतरना। उत्थान का के बाद पतन अवश्य होता है, सृष्टि के बाद विनाश अवश्य होता है। कोई भी मान्यता, कोई भी संस्कृत उसमें कालांतर में दोष अवश्य आ जाते हैं। लेकिन उस दोष को दूर करना सबका मानवीय उत्तरदायित्व होता है। देश काल की परिस्थितियों के अनुसार हमारी संस्कृत में विकृति आई, शिक्षा का ह्रास हुआ, नैतिक स्तर का ह्रास हुआ, जिसमें हमारे अनेकों दोष आ गए और हज़ार वर्षों की दास्तान झेलनी पड़ रही है। वर्तमान समय में जो विकृत रूप दिखाई पड़ रहा है, इसके समाधान का एक ही तरीका है कि यथासंभव हम परिस, परिष्कार की तरफ़ चलें। हर मंदिर में अनिवार्य रूप से पुस्तकालय बनाया जाए, अनिवार्य रूप से ध्यान कक्ष बनाया जाए, जो पूजा पाठ की प्रक्रिया है इसका सरलीकरण किया जाए और ये जो मान्यताएँ चल गई हैं कि यहाँ चढ़ाने से ये प्राप्त होगा, ये प्राप्त होगा, ये उचित नहीं है। सर्वशक्तिमान परमात्मा की बनाई हुई सृष्टि में अनेकों महापुरुष हुए हैं, उनके भिन्न भिन्न अवतरणों को अवतार की संज्ञा दी गई और उन अवतारों को ही यदि परमात्मा माना जाता है तो ये उचित नहीं है। हाँ, भिन्न भिन्न महापुरुषों की मूर्तियों को रखें, उनकी चित्रों का सम्मान करें, लेकिन उनको साक्षात परमात्मा न माने। हम यह अवश्य याद रखें कि परमात्मा की बनाई हुई सृष्टि में जितने प्राणी हैं उनसे यदि हम प्रेम करते हैं तो कहीं न कहीं यही परमात्मा, यही सच्ची पूजा कही जा सकती है। परमात्मा की भक्ति की जाती है, पूजा नहीं। पूजा महापुरुषों की की जाती है। चाहे उनके हम गुणों की पूजा करें या उनके चित्र की पूजा करें या उनकी मूर्ति की पूजा करें, हम महापुरुष को महापुरुष रखें, परमात्मा को परमात्मा रखें। उस मंदिर से जो चढ़ावे की राशि आती है उसको हम मानवता के कल्याण में खर्च करें। चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो, गिरजाघर हो, गुरुद्वारे हो, बनाए तो जाते हैं किसी महान लक्ष्य के लिए, लेकिन उन स्थानों से जब ज्ञान का प्रकाश मंद पड़ जाता है, ऐश्वर्य ज़्यादा चढ़ जाता है, भक्ति की रसधारा कुंद हो जाती है तो विकृत हो जाती है, वहाँ की स्थिति में विकृति आ जाती है। यह वैसे ही है जैसे बोतल में पानी भर देने पर गंग कुएँ का पानी यदि बोतल में भर दिया जाता है तो वो सड़ने लगता है। हमारा उद्देश्य है हम किसी के दोस्त दोषों की तरफ़ अधिक दृष्टिपात न करते हुए सकारात्मक भावना से कदम बढ़ाएँ। हाँ, और आज जो एक प्रक्रिया चल रही है मंदिरों के श्रृंगारीकरण की, ये उचित नहीं है कि आज शिक्षा का ह्रास है। जिस कुरुक्षेत्र की धरती पर गीता का ज्ञान अवतरित हुआ, यदि उसी कुरुक्षेत्र के निवासियों से पूछा जाए गीता का पहला श्लोक सुनाए, नहीं मालूम। एक अरब के आसपास, एक अरब दस करोड़ Hindu इस देश में रहते हैं। मुझे लगता है कम से आधे प्रतिशत को, आधे लोगों को, पचास करोड़ से ज़्यादा लोगों को गायत्री मंत्र भी याद नहीं होगा। जिस देश के लोगों को अपने Veda का एक गुरु मंत्र, जिसको गायत्री मंत्र कहते हैं, जिसमें परमात्मा की सच्चिदानंद परमात्मा की भक्ति का मार्ग दर्शाया गया है, वो भी याद न हो। Veda अस्सी प्रतिशत लोगों ने Veda देखा नहीं, साठ प्रतिशत लोगों ने छह दर्शन नहीं देखे। और तो मैं समझता हूँ कुरुक्षेत्र की धरती का हर Hindu एक गीता के श्लोक नहीं याद कर सकता, तो इससे बड़ा दुर्भाग्य और कुछ नहीं। यदि हम मंदिरों में सोने के कलश चढ़ाते हैं, सोने के पत्थर से मंदिर के दीवारों को मढ़ते हैं, सोने के सिंहासन बनाते हैं, सो, सोने की खड़ाऊ बनाते हैं, सारी ऊर्जा इसी में लगा देते हैं और शिक्षा की तरफ ध्यान नहीं देते, अपने असहाय गरीब लोगों को गले लगाना नहीं सीखते हैं, उनको अपने साथ पंक्ति में बैठा कर नहीं खिला सकते, उनको मंदिर में आने से रोकते हैं, तो मैं इसको कोई अध्यात्म नहीं मानता। बस ये कहूँगा कि अध्यात्म की चादर ओढ़कर एक मानवता पर किया जाने वाला अत्याचार है। यदि गीता का यह कथन है कि विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गव हस्तिन सुनिश्चय हुए सोपाकी च पंडिता समदर्शिना, पंडित कहलाने का उसी को अधिकार है जो विद्या और विनम्रता से संपन्न ब्राह्मण में और चंडाल में, गाय में और कुत्ते में भेद न देखता हो, बल्कि सबके अंदर एक चेतना को देखता हो। यदि हम ऐसा नहीं कर सकते तो मूर्ति को श्रृंगारित करने की आवश्यकता क्या है? उस पर हीरे और मोतियों के हार चढ़ाने की क्या आवश्यकता है? मैं इस कुप्रथा के विरोध में हूँ, महापुरुषों के सम्मान के विरोध में नहीं। मैं भी योगेश्वर श्री कृष्ण का सम्मान करता हूँ, मर्यादा पुरुषोत्तम राम का सम्मान करता हूँ कि इनके जैसा इस सृष्टि में कोई व्यक्ति व्यक्तित्व नहीं हुआ। योगीराज शिव का सम्मान करता हूँ जो कैलाश में बैठकर ध्यान कर रहे हैं, लेकिन इनके नाम पर शिवलिंग की पूजा की जाए और हजारों टन, हजारों लीटर दूध नदी में, नालों में बहा दिया जाए और किसी भूखे को दूध भी न दिया जाए, तो ये धर्म के नाम पर कुप्रथा है। और सही ज्ञान का प्रकाश करें, हम यह व्रत लें। यदि इस देश के सभी मंडलेश्वर आचार्य शंकराचार्य दृढ़ संकल्प कर लें कि हर छोटा बड़ा आश्रम शिक्षा के लिए सन्नद्ध हो जाए, हम हम हर गरीब आदिवासी को गले लगाना सीखें, जन्मना वर्ण व्यवस्था को छोड़ें, कर्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था हो, सबके लिए शिक्षा का मार्ग सुलभ हो, हर प्राणी के लिए परमात्मा की उपासना सुलभ हो, तो यही उचित होगा। और यह तब तक नहीं होगा जब तक ज्ञान का प्रकाश न किया जाए। यदि ज्ञान का प्रकाश नहीं किया जाता है तो आने वाली पीढ़ी धर्म शब्द से ही घृणा करने लगेगी, वो परमात्मा को पाना नहीं चाहेगी और भौतिकता की आंधी में तो कोई भी न सुखी रहा है न कभी सुखी रहेगा। इसलिए सारे देश से मेरा यही निवेदन है कि मंदिरों में धनराशि चढ़ाने से पहले ये जरूर सोचें कि उस धनराशि का कितना सदुपयोग हो रहा है।
धन की मात्रा दूनी करने के नाम पर धन न चढ़ाएं, बल्कि परमात्मा की मूर्तियां ये सारे प्राणी मात्र हैं, उनके कल्याण के लिए हम खर्च करें, असहायों के प्रति दयालु बने, क्योंकि जो चेतना हमारे अंदर है वही चेतना उनके अंदर भी है। जब तक हम सभी प्राणियों में स्वयं के अस्तित्व की भावना नहीं करेंगे कि एक प्राणी को पीड़ा होती है तो वह पीड़ा हमें भी होती है। मित्र से भूख चक्षुषा अहम सर्वाणि भूतानि समीक्षे, ये Veda का उपदेश है। तो हमें संसार के सभी प्राणियों को मित्र की दृष्टि से देखना चाहिए और सबके कल्याण के लिए सन्नद्ध होना चाहिए। यही अध्यात्म की वास्तविक रूपरेखा कही जा सकती है।
धर्म प्रेमी जिज्ञासुजन, आज ये जो विचार गोष्ठी रखी गई, इसका जो मुख्य विषय था वो ये था। वैसे तो इस मुख्य विषय से संबंधित कुछ छोटे-छोटे अन्य विषय भी इसमें समाहित हुए हैं, लेकिन मुख्य जो विषय था वो ये था कि प्राचीन जो पूजा पद्धति है मंदिरों की, वो सही है, वो निरंतर रहनी चाहिए या फिर उसमें कुछ सुधार होना चाहिए। शिक्षा की उपयोगिता प्राचीन पूजा पद्धति की तुलना में कितनी है, इसमें पक्ष और विपक्ष दोनों ने अपने अपने विचार, अपने अपने तर्क, चाहे वो धर्म ग्रंथों पर आधारित तर्क हो, चाहे वो समाज में देखी गई ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित तर्क हो, या फिर वर्तमान समाज के व्यवहारिक तथ्यों पर आधारित तर्क हो, सभी ने अपने अपने तर्क और विचार प्रस्तुत किए। दोनों पक्षों को सुनने के बाद शायद जितने भी बुद्धिमान श्रोता और दर्शक होंगे, उन्होंने भी अपने मन में एक प्रकार की धारणा बनाई होगी। लेकिन यहाँ पर एक मध्यस्थ होने के नाते और एक निष्पक्ष मध्यस्थ होने के नाते मेरा जो मत है या मेरी मान्यता ये है कि मूर्ति की अपनी उपयोगिता है और मूर्ति की उपयोगिता को कोई ठुकरा नहीं सकता, लेकिन कितनी उपयोगिता है, जैसे श्री Rajan-Swami जी ने कहा कि परमात्मा की मूर्ति नहीं होती, और इस बात को विपक्ष ने भी स्वीकार किया कि हम भी परमात्मा की मूर्ति को नहीं मानते। तो दोनों की स्वीकृति के आधार पर मूर्ति के विषय में ये कहा जा रहा है और ये कहा जा सकता है कि मूर्ति महापुरुषों की होती है और महापुरुषों की मूर्ति की पूजा नहीं की जाती। पूजा का मतलब षोडशोपचार। महापुरुषों की मूर्ति की पूजा का मतलब है उनकी गुणों की पूजा करना, अर्थात उनके चरित्र को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना। और जो दूसरा पक्ष था शिक्षा का, तो शिक्षा मनुष्य मात्र के लिए, मनुष्य मात्र के विकास के लिए, चाहे वो भौतिक विकास हो चाहे आध्यात्मिक विकास, शिक्षा अत्यंत आवश्यक है। और जब तक समाज में शिक्षा नहीं होगी तब तक कोई भी व्यक्ति अपनी आध्यात्मिक और भौतिक उन्नति नहीं कर सकता। और आज प्राचीन पूजा पद्धति के नाम पर जितने भी संस्थाएं हैं, जितने भी मंदिर इत्यादि हैं, वह अगर शिक्षा के विरुद्ध में है या फिर उनसे शिक्षा का कोई कार्य नहीं हो रहा है, समाज के लिए किसी भी प्रकार का लाभदायक कार्य नहीं हो रहा है, तो ऐसी संस्थाओं का कोई लाभ नहीं है, ऐसी संस्थाओं का कोई अर्थ नहीं है। इसीलिए आज की सभा में एक मध्यस्थ होने के नाते मैं अपना विचार ये रखता हूँ कि जितने भी मंदिर हैं भारत में, उन सभी मंदिरों के प्रमुख लोगों को, चाहे वो ट्रस्टी हो, चाहे वो उसके पुजारी हो या फिर वहाँ पर जाने वाले अनुयायी, इस वीडियो के माध्यम से, इस विचार गोष्ठी के वीडियो के माध्यम से मैं सभी से ये निवेदन करता हूँ कि सभी आज के इस विचार गोष्ठी के विषय को पक्ष और विपक्ष दोनों को सुन करके और खुले हृदय से सुन करके इस निर्णय में सभी लोग एक मत हों कि अगर हमें देश का विकास करना है, समाज का विकास करना है, तो हमें प्राचीन पूजा पद्धति को हटा करके सिर्फ षोडशोपचार पर सीमित ना रह करके शिक्षा के प्रचार को अधिक बल देना होगा। और केवल शिक्षा ही नहीं, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में और जितनी भी प्रकार की आधारभूत आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति के लिए हमें जितने भी मंदिर हैं उन सभी मंदिर के चढ़ावों को लगाना चाहिए, जिससे कि समाज का प्रत्येक वर्ग, चाहे वो किसी भी वर्ण में उत्पन्न हो, चाहे पुरुष हो, स्त्री हो, चाहे किसी भी स्थान में उत्पन्न हो, किसी भी भाषा का मानने वाला हो, किसी भी मत मतांतर का मानने वाला हो, वह लाभ ले सके। लेकिन इसके लिए आवश्यक है कि सभी लोग अपने मस्तिष्क को और अपने हृदय को खुला रखें। जब तक हम संकुचित मानसिकता से ऊपर उठ करके सत्य को स्वीकार करने की प्रवृत्ति अपने अंदर नहीं बसाएंगे, तब तक हम वही प्राचीन पद्धति को ही मानते रहेंगे और फिर उसी रास्ते पर चलते रहेंगे। और अगर हमने उसी रास्ते पर चलना जारी रखा तो फिर हमारा लक्ष्य भी परिवर्तित नहीं हो सकता। हमारा, हम उसी परिणाम तक पहुंचेंगे जिस परिणाम को हम आज सदियों से भुगतते आ रहे हैं। अर्थात हमारा देश या फिर देश के सभी लोग दुख की तरफ ही जा रहे हैं, विकास की तरफ न जा करके विनाश की तरफ ही जा रहा है। इसीलिए आज की सभा को समाप्त करने से पहले मैं सभी से ये प्रार्थना करता हूँ कि सभा में जिस विषय में विचार किया गया जिस विषय में अपने पक्ष और प्रतिपक्ष के तर्क रखे गए उस पर खुले हृदय से विचार करके सत्य को स्वीकार करें। वैसे तो सभी लोग अपनी अपनी मान्यता को मानने में स्वतंत्र हैं, लेकिन वह मान्यता कैसे बनानी है उसके लिए भी आप सब स्वतंत्र हैं। आपके ऊपर किसी भी प्रकार का दबाव नहीं है। बस आप अपने हृदय को और अपने बुद्धि को खुला रखें, जिससे कि हम सत्य को स्वीकार करके असत्य को छोड़कर धर्म और अध्यात्म तथा भौतिक रूप से विकास के उस मार्ग पर आगे बढ़ सकें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वचन को विराम देता हूँ। सबको प्रणाम।